हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं ShuBi Classes. आज आप इस वीडियो में देखेंगे भारत से संबंधित सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण तथ्य, जैसे कि भारत में जनसंचार, भारत के प्रमुख समाचार पत्र, भारत के राष्ट्रीय दिवस, भारत के उद्योग जैसे कई टॉपिक्स इस वीडियो में आप देखेंगे। अगर आपका दोस्तों कोई भी एग्जाम है तो वीडियो आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा। यह वीडियो आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है, क्योंकि वीडियो देखने के बाद आप सभी के काफ़ी सारे क्वेश्चंस तैयार होने वाले हैं। ऐसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब में कहीं देखने को नहीं मिलेगी, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर जरूर करिएगा। चलिए देर नहीं करते हैं और स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह वीडियो। स्टार्ट करते हैं दोस्तों भारत एक संक्षिप्त परिचय से। क्षेत्रफल है दोस्तों भारत का बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार सात सौ बयासी वर्ग किलोमीटर का है, विश्व का दो दशमलव दो सात प्रतिशत। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में सातवां स्थान है भारत का। प्रमुख सीमावर्ती देश हैं भारत के पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश हैं। अक्षांशीय विस्तार है भारत का आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर तक है। देशांतरीय विस्तार है दोस्तों भारत का अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व तक है। मानक समय है भारत का बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर इलाहाबाद है। पूर्व से पश्चिम तक भारत की लंबाई है दोस्तों दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण भारत की लंबाई तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर की है। भारत में कुल द्वीपों की संख्या दो सौ सैंतालीस है। अनन्य आर्थिक क्षेत्र की सीमा दो सौ समुद्री मील है। वे राज्य जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है राज्य हैं मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात हैं। प्रमुख पर्वत हैं भारत के दोस्तों हिमालय, काराकोरम, अरावली, विंध्याचल, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, नीलगिरी, अन्नामलाई, पालनी, नल्लामाला, इलायची, मैकाल आदि प्रमुख प्रमुख पर्वत हैं भारत के। प्रमुख पर्वत शिखर हैं गॉडविन ऑस्टिन, माउंट केटू जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर की है। कंचनजंगा है दोस्तों आठ हज़ार छः सौ अंठानबे मीटर। नंगा पर्वत है दोस्तों 8120 मीटर की। नंदा देवी है 7717 मीटर और अन्नपूर्णा है 8076 मीटर। मनसालू है दोस्तों आठ हज़ार एक सौ छप्पन मीटर। मकालू है आठ हज़ार अठहत्तर मीटर। कामेत है सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर। प्रमुख नदियां हैं भारत की दोस्तों सिंधु, सतलज, यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्र, दामोदर, गोदावरी, नर्मदा, ताप्ती, कृष्णा, कावेरी, महानदी, गोमती, घाघरा, गंडक और चंबल आदि प्रमुख नदियां हैं भारत की। भारत की प्रमुख झीलें हैं दोस्तों डल झील, वुलर झील, चिल्का झील, सांभर झील, लोकटक झील, पिघरेना झील, वेम्बनाड झील केरल और कोलेरू झील महाराष्ट्र की है। शासन प्रणाली गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली है भारत की और राजधानी है भारत की नई दिल्ली। कुल राज्यों की संख्या है 28 राज्य व 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। सर्वोच्च संस्था दोस्तों संसद है भारत की और संसद का अंग लोकसभा, राज्यसभा व राष्ट्रपति हैं।
कुल लोकसभा सदस्यों की संख्या दोस्तों 545 है और कुल राज्यसभा सदस्यों की संख्या 245 है। राष्ट्रीय प्रतीक है भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा और राज्य चिन्ह है सिंह शीर्ष सारनाथ का। राष्ट्रगान है जनगण मन, जिसके रचयिता रविंद्रनाथ टैगोर हैं। राष्ट्रीय गीत है भारत का वंदे मातरम, जिसके रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। राष्ट्रीय पशु है बाघ, राष्ट्रीय पशु है बाघ, जिसका साइंटिफिक नेम पैंथर टाइग्रिस है। राष्ट्रीय पक्षी है मयूर, जिसका राष्ट्र जिसका साइंटिफिक नेम पावो क्रिस्टेसस है। राजभाषा है भारत की दोस्तों हिंदी राजभाषा है भारत की। चलिए देखते हैं भारत में प्रथम प्रथम जनगणना दोस्तों भारत में हुई थी वर्ष 1872 में और प्रथम नियमित दशकीय जनगणना हुई थी वर्ष 1881 से शुरू हुई थी। प्रथम भारत में नियमित दशकीय जनगणना। प्रथम विमान वाहक युद्धपोत है दोस्तों आईएनएस विक्रांत। प्रथम स्वदेशी पनडुब्बी है आईएनएस चक्र। प्रथम फुटबॉल क्लब है दोस्तों मोहन बागान। प्रथम जल विद्युत परियोजना है शिव समुद्रम। प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट है। भाषाई दैनिक दोस्तों समाचार दर्पण है और हिंदी समाचार पत्र उदंड मार्तंड है। प्रथम तार लाइन है दोस्तों डायमंड हार्बर से कलकत्ता है और अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार सेवा मुंबई से लंदन है। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार सेवा मुंबई से लंदन है। प्रथम दूरसंचार के नई दिल्ली उन्नीस सौ उनसठ में था। दूरदर्शन से रंगीन कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बयासी में और पहली मूक फिल्म है दोस्तों राजा हरिश्चंद्र और पहली बोलती फिल्म आलम आरा है और पहला पहला उपग्रह है दोस्तों आर्यभट्ट और पहला स्वदेश निर्मित उपग्रह इनसैट टू ए है और पहला आणविक भूमिगत परीक्षण है दोस्तों पोखरण, जो कि 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ। और प्रथम और प्रथम परख नली शिशु टेस्ट ट्यूब बेबी है दोस्तों भारत की 1986 में जन्मी हर्षा है प्रथम टेस्ट ट्यूब बेबी। प्रथम स्वदेशी प्रक्षेपास्त्र है दोस्तों पृथ्वी, जो कि 1988 में लॉन्च हुआ। और प्रथम अंटार्कटिक अभियान है दोस्तों 1982 में डॉक्टर एस जेड कासिम के नेतृत्व में किया गया था। और प्रथम पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम लागू की गई तो राजस्थान में लागू की गई। प्रथम भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है दोस्तों आंध्र प्रदेश। और शत फीसदी साक्षरता दर हासिल करने हासिल करने वाला पहला जिला एर्नाकुलम है। पूर्ण रूप से तंबाकू मुक्त होने वाला पहला जिला कोट्टायम है। चलिए भारत में प्रथम पुरुषों से देखते हैं। भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck था। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल एवं प्रथम वॉयसराय लॉर्ड कैनिंग था। भारत का अंतिम वॉयसराय लॉर्ड माउंटबेटन था। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। स्वतंत्र भारत का प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हैं। भारत का प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन। भारत का प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और भारत का प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री एवं गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं और भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आज़ाद हैं। अबुल कलाम आज़ाद भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे।
भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाला प्रथम मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं, जो कि 1950 में दिए थे इस्तीफा। प्रथम chief of air staff air marshal sir Thomas M Hurst हैं। भारत का प्रथम वायुसेना अध्यक्ष एयर मार्शल एस मुखर्जी है। भारत का प्रथम नौसेना अध्यक्ष vice admiral R D Katari थे। प्रथम chief of army staff general M Rajendra Singh थे। स्वतंत्र भारत का प्रथम commander in chief general Cariappa थे। प्रथम फील्ड मार्शल जनरल मानिक शॉ थे। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावलंकर थे। भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश जस्टिस हीरा लाल जे कानिया थे। स्वतंत्र भारत में जन्मे उनतीस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति सरोश होमी कपाड़िया थे। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश अध्यक्ष डॉक्टर नागेंद्र सिंह थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब थे। राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पेश करने वाला प्रथम व्यक्ति हसरत मोहानी थे। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय तो रविन्द्रनाथ ठाकुर थे। भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक सी वी रमन थे। सी वी रमन थे, भौतिकी से मिला था। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाला पहला भारतीय तो आचार्य विनोबा भावे थे। स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाला पहला भारतीय सैफुद्दीन किचलू हैं। स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय सैफुद्दीन किचलू हैं। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय ए आर रहमान हैं और भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक खान अब्दुल गफ्फार खान हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति श्री शंकर कुरूप हैं। आई सी आई सी एस में सफल होने वाले प्रथम भारतीय सत्येंद्र नाथ टैगोर हैं। अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम भारतीय राकेश शर्मा हैं। इंग्लिश चैनल को पार करने वाले प्रथम भारतीय मिहिर सेन हैं। पाक स्ट्रेट तैराकी प्रतियोगिता जीते जीतने वाला प्रथम भारतीय वैद्यनाथ हैं। बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाला भारतीय शेरपा अंगदोरजी हैं। भारत का भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री फाहियान हैं। मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज हॉकिंस है। भारत आने वाला प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति ड्वाइट डेविड आइजनहावर हैं। भारत आने वाला प्रथम ब्रिटिश प्रधानमंत्री हेरोल्ड एम सी मिलॉन है। भारत में आने वाला प्रथम रूसी प्रधानमंत्री निकोलाई ए बल्गारिन है। प्रथम भारतीय पायलट जे आर डी टाटा हैं। ओलंपिक में व्यक्तित्व स्पर्धा के ओलंपिक में वैयक्तिक स्पर्धा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी अभिनव बिंद्रा हैं। दस मीटर एयर राइफल 2008 में जीते थे। ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय दादा भाई नौरोजी हैं। भारत में प्रथम समाचार पत्र शुरू करने वाला प्रथम भारतीय जेम्स ए हिक्की हैं।
भारत में प्रिंटिंग प्रेस का प्रचलन करने वाला प्रथम व्यक्ति जेम्स एकी हैं। इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाला प्रथम भारतीय मिहिर सेन हैं। चलिए भारत में प्रथम देखते हैं महिलाओं से। भारतीय उद्योग परिसंघ CII की पहली महिला अध्यक्ष शोभना कामिनेनी हैं, जो कि 1 मई दो, 2017 को बनी थी। एशियाई स्क्वाश चैंपियनशिप खिताब जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी जोशना चिन्नप्पा हैं, जो कि तीन, तीस अप्रैल 2017 को जीती थी। गुजरात की पहली महिला पुलिस महानिदेशक डीजीपी गीता जोहरी हैं, जो कि 4 अप्रैल 2017 को बनी थी। BCCI life time achievement award से सम्मानित होने वाली पहली महिला क्रिकेटर शांता रंगास्वामी हैं। भारत की पहली महिला अध्यापिका सावित्रीबाई फूले हैं। अखिल भारतीय टेनिस संघ की पहली महिला अध्यक्ष प्रवीण महाजन हैं, 2017 में बनी थी। ICC move ICC women's team of the year में शामिल होने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी स्मृति मंधाना हैं। ऑस्ट्रेलिया की cricket tournament Big Bash League में खेलने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हरमनप्रीत कौर हैं। उच्च न्यायालय की प्रथम भारतीय महिला न्यायाधीश न्यायमूर्ति अन्ना चांडी हैं, केरल की। भारत में प्रथम महिला चीफ इंजीनियर श्रीमती पी के गेसिया हैं, श्रीमती पी के गेसिया हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू हैं। कॉमनवेल्थ गेम खेलों में कुश्ती में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला पहलवान गीता देवी हैं, 2010 कॉमनवेल्थ खेलों में। पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी एथलीट हैं दीपा मलिक। 2016 में पैरालंपिक खेलों में रजत पदक जीता था इन्होंने। भारत के किसी राज्य के मंत्रिमंडल में प्रथम महिला मंत्री महिला मंत्री विजय लक्ष्मी पंडित हैं, संयुक्त प्रांत की 1937 में। भारत के किसी राज्य की प्रथम दलित मुख्यमंत्री मायावती हैं, उत्तर प्रदेश राज्य की। संघ लोक सेवा आयोग की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष श्रीमती रोज मिलियन बेथ्यू हैं। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला श्रीमती इंदिरा गांधी हैं। अंटार्कटिका पहुंचने वाली प्रथम महिला मेहर मूसा हैं। मिस यूनिवर्स खिताब जीतने वाली प्रथम महिला सुष्मिता सेन हैं। अंतर्राष्ट्रीय मैराथन में अंतर्राष्ट्रीय मैराथन में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला आशा अग्रवाल हैं। प्रथम भारतीय महिला प्रथम भारतीय महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी हैं। भारत की प्रथम महिला क्रिकेट अंपायर अंजलि राजगोपाल हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला आशापुरा आशापूर्णा देवी हैं। ओलंपिक खेलों में मुक्केबाजी में पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला एम सी मैरी कॉम हैं, 2012 में जीती थीं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट हैं। भारतीय लागत लेखा सेवा की पहली महिला महिला प्रमुख अरुणा सेठी हैं। प्रथम महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू हैं। उत्तर प्रदेश की ओलंपिक खेलों में बैडमिंटन में पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला साइना नेहवाल हैं, 2012 में जीती थीं। प्रथम महिला लोकाध्यक्ष स्पीकर मीरा कुमार हैं।
भारत के किसी राज्य की मुख्यमंत्री बनने वाली प्रथम अभिनेत्री कौन है? तो जानकी रामचंद्र हैं, तमिलनाडु की, उन्नीस सौ सत्तासी में बनी थी। भारत में केंद्रीय व्यवस्थापिका की प्रथम महिला सांसद राधाबाई सुब्बारायन हैं, उन्नीस सौ अड़तीस में बनी थी। और भारत में आयकर न्यायाधिकरण की प्रथम महिला सदस्य न्यायमूर्ति मीरा साहिब हैं, मीरा साहिब फातिमा बीबी हैं, न्यायमूर्ति मीरा साहिब फातिमा बीवी हैं। प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान हैं, प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान हैं। एशियाई शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला रोहिणी खादिलकर खादिलकर हैं, उन्नीस सौ इक्यासी में जीती थी। और अंटार्कटिका के विंसन मैसिफ पर चढ़ाई करने वाली प्रथम भारतीय सिविल सेवक हैं अपर्णा कुमारी, सॉरी अपर्णा कुमार हैं। प्रथम व्यावसायिक महिला पायलट प्रेमा माथुर हैं। अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय व्यतीत करने वाली प्रथम भारतीय मूल की महिला सुनीता विलियम्स हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला अमृता प्रीतम हैं। सेना मंडल प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला विमला देवी उन्नीस सौ अट्ठासी में प्राप्त की थी। अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला अंजू बार्बी जॉर्ज हैं। अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला तो एन लैम्सडेन हॉकी की, इन्होंने उन्नीस सौ इकसठ में जीता था हॉकी में। अर्ध सैनिक बल की पहली भारतीय महिला निदेशक अर्चना रामासुंदरम हैं। अशोक चक्र से सम्मानित प्रथम महिला हैं तो नीरजा मिश्रा हैं। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला प्रीति सेन गुप्ता हैं, उन्नीस सौ तिरानवे में पहुंची थी। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की बालिका डिंकी डोलमा हैं। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कमलजीत संधू उन्नीस सौ सत्तर में चार सौ मीटर दौड़ में जीता था, जीती थी। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारतीय महिला खिलाड़ी तो कर्णम मल्लेश्वरी हैं, भारोत्तोलन सिडनी में इन्होंने जीता था। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी मेरी लीला रो हैं, जो कि उन्नीस सौ बावन में जीती थी। चिकित्सा में स्नातक उपाधि प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला विधुमुखी बोस एवं वर्जीनिया मितर हैं, कोलकाता मेडिकल कॉलेज से किया था। जिब्राल्टर स्ट्रेट तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला आरती प्रधान हैं। टेस्ट क्रिकेट मैच में दोहरा शतक बनाने वाली भारतीय महिला हैं और मिताली राज हैं। तीनों खेलों क्रिकेट, हॉकी और वॉलीबॉल में देश का प्रतिनिधित्व करने वाली प्रथम भारतीय महिला शिरीन खुसरो हैं। दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय नायिका देविका रानी हैं। पहली महिला सुल्तान रजिया सुल्तान हैं। नाबार्ड की पहली महिला अध्यक्ष रंजना कुमार हैं। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला डॉक्टर अमृता पटेल हैं। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला दोस्तों हैं मदर टेरेसा। पावर लिफ्टिंग में विश्व कीर्तिमान बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला सुमिता लाहा हैं। प्रथम दूरदर्शन समाचार वाचिका प्रतिमा पुरी हैं। प्रथम भारतीय महिला पुलिस महानिदेशक कंचन चौधरी भट्टाचार्य हैं। और प्रथम भारतीय महिला बैरिस्टर कोर्निनियो सोराज सोराबजी हैं इलाहाबाद उच्च न्यायालय की, जो कि उन्नीस सौ तेईस में थी बनी थी। प्रथम भारतीय महिला राजदूत विजय लक्ष्मी पंडित हैं, सोवियत संघ सोवियत रूस की, उन्नीस सौ सैंतालीस में बनी थी। प्रथम भारतीय महिला राज्यसभा स्पीकर सन्नो देवी हैं।
प्रथम भारतीय महिला विदेश सचिव हैं चोकिला चोकिला अय्यर। प्रथम भारतीय सर्जन महिला हैं तो डॉक्टर प्रेमा मुखर्जी हैं। प्रथम मर्चेंट नेवी महिला ऑफिसर सोनाली बनर्जी हैं। प्रथम महिला एडवोकेट के मिला सोराबजी हैं। प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री राजकुमारी अमृत कौर हैं। प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश लीला सेठ हैं, हिमाचल प्रदेश की उन्नीस सौ इक्यानवे में बनी थी। प्रथम भारत के किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी हैं, उत्तर प्रदेश की थी। बोइंग सात सौ सैंतीस विमान की प्रथम भारतीय महिला कमांडर कैप्टन सौदामिनी देशमुख हैं। भारत की पहली भारत भारत की पहली महिला विधायक डॉक्टर एस मुथुलक्ष्मी रेड्डी हैं। भारत की प्रथम आईएएस महिला अन्ना जॉर्ज हैं। भारत की प्रथम आईपीएस महिला किरण बेदी हैं। भारत की प्रथम परख नली शिशु इंदिरा हैं। और भारत की प्रथम महिला airlines pilot captain Durga Banerjee है। भारत की प्रथम महिला चिकित्सक कदम्बनी गांगुली है। भारत की प्रथम महिला विदेश गई, जो विदेश गई तो आनंदीबाई गोपाल राव जोशी हैं। भारत की प्रथम महिला पायलट सुषमा मुखोपाध्याय हैं। भारत की प्रथम महिला मुख्य अभियंता पी के त्रेसिया नांगुली हैं। भारत की प्रथम महिला मुख्य सचिव निर्मला बुच हैं। भारत की प्रथम महिला मेयर तारा तारा चेरियन हैं। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल हैं। भारतीय वायुसेना की प्रथम भारतीय महिला पैराशूटर गीता घोष हैं। भारतीय वायुसेना के विमान की प्रथम भारतीय महिला पायलट हरिता देओल हैं। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कुमारी बछेंद्री पाल हैं। मुक्केबाजी की प्रथम महिला रेफरी रजिया शबनम हैं। मूर्ति देवी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला प्रतिभा रॉय हैं। योजना आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती इंदिरा गांधी हैं। राज्यसभा की प्रथम महिला उपाध्यक्ष वॉयलेट अल्वा हैं, उन्नीस सौ बासठ में बनी थी। और राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कैप्टन लक्ष्मी सहगल हैं। राष्ट्रमंडल खेलों में पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला अमी घिया एवं कंवल ठाकुर सिंह हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष जयंती पटनायक हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की पहली महिला डिप्टी गवर्नर के जे उदेसी हैं, 2003 में बनी थी। लेनिन शांति पुरस्कार से अलंकृत प्रथम महिला अरुणा आसफ अली हैं। विधानसभा की प्रथम महिला स्पीकर श्रीमती सन्नो देवी हैं। शतरंज में ग्रैंड मास्टर का खिताब पाने वाली प्रथम भारतीय महिला भाग्यश्री थिप्से हैं, उन्नीस सौ छियासी में प्राप्त हुआ था। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला डॉक्टर आशिमा चटर्जी हैं। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला वैज्ञानिक आशिमा चटर्जी हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के संगीत समारोह में भागीदारी करने वाली प्रथम भारतीय महिला एम एस सुब्बुलक्ष्मी हैं, उन्नीस सौ छियासठ में भाग लिया था। संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रथम महिला असैनिक पुलिस सलाहकार किरण बेदी हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष विजय लक्ष्मी पंडित हैं।
सार्वजनिक सेवा हेतु रेमन मैग्सेसे अवार्ड से अलंकृत प्रथम महिला किरण बेदी हैं। मिस वर्ल्ड से सम्मानित प्रथम महिला कुमारी रीता फारिया हैं। अंतर्राष्ट्रीय तैराकी मैराथन जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला अर्चना भारत कुमार पटेल हैं। भारत की प्रथम महिला सांसद राधाबाई सुब्बरायन हैं। ग्रैंड स्लैम जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला सानिया मिर्जा हैं। स्नातक उपाधि प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कादम्बनी गांगुली हैं। का कादम्बनी गांगुली बोस एवं चंद्रमुखी बोस हैं। कलकत्ता विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ तिरासी में उपाधि प्राप्त की थी, सॉरी अट्ठारह सौ तिरासी में प्राप्त की थी। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप में शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला थिरुस कामिनी हैं। 2013 में इन्होंने शतक बनाया था। सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश मीरा साहिब फातिमा बीवी हैं। ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला भानु अथैवा हैं। वेशभूषा सज्जा हेतु फिल्म गांधी फिल्म गांधी के लिए उन्नीस सौ तिरासी में प्राप्त हुआ था। भारत की प्रथम अंतरिक्ष महिला वैज्ञानिक सविता रानी है। बुकर पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला हैं तो अरुंधति राय हैं। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला मदर टेरेसा हैं। संघीय लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष रोज मिलियन मैथ्यू हैं, उन्नीस सौ बानवे में बनी थी। भारत में प्रथम क्रांतिकारी महिला हैं तो मैडम कामा हैं। मैडम कामा भारत की प्रथम क्रांतिकारी महिला हैं। भारत में प्रथम महिला मजिस्ट्रेट तो ओमना कुंजुमा हैं। भारत प्रथम भारतीय महिला रेल चालक हैं तो श्रीमती सुरेखा भोसले हैं। चलिए दोस्तों, भारत में जनसंचार से क्वेश्चंस देखते हैं, डाक, रेडियो और टेलीविज़न से। तो पहला है डाक सेवा। सार्वजनिक तौर पर डाक सेवा का प्रारंभ हुआ था अठारह सौ सैंतीस में। डाक विभाग की स्थापना अठारह सौ चौवन में की गई और पहला डाक टिकट जो कि कलकत्ता में छपा था अठारह सौ चौवन में छपा था। डाकघर बचत योजना का प्रारंभ अठारह सौ पचासी में किया गया। पिन कोड प्रणाली का प्रारंभ उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था और स्पीड पोस्ट का प्रारंभ स्पीड पोस्ट का प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। विदेश संचार निगम लिमिटेड की स्थापना की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासी में। टेलीकॉम मिशन की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासी में। स्पीड पोस्ट मनी ऑर्डर सेवा का प्रारंभ उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया। हाइब्रिड डाक सेवा का प्रारंभ उन्नीस सौ पंचानबे में किया गया। बिजनेस पोस्ट की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानबे में किया गया। बिल मेल सेवा दोस्तों दो हज़ार तीन में शुरू हुआ। ई पोस्ट की शुरुआत दो हज़ार चार में हुई। डायरेक्ट पोस्ट की शुरुआत हुई थी दोस्तों दो हज़ार छः में। यू I D A I योजना का शुरुआत हुआ था दोस्तों दो हज़ार ग्यारह में। चलिए रेडियो देखते हैं। चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छह की शाम कनाडाई वैज्ञानिक रेगिनाल्ड फेंसेडेन ने जब अपना वायलिन बजाया और अटलांटिक महासागर में तैर रहे तमाम जहाज़ों के रेडियो ऑपरेटरों ने उस संगीत को अपने रेडियो सेट पर सुना। वह दुनिया में प्रथम रेडियो प्रसारण की शुरुआत थी। भारत में रेडियो भारत और रेडियो उन्नीस सौ सत्ताईस तक भारत में भी ढेरों रेडियो क्लबों की स्थापना हो चुकी थी। उन्नीस सौ छत्तीस में भारत में सरकारी इंपीरियल रेडियो ऑफ इंडिया की शुरुआत हुई, जो आज़ादी के बाद ऑल इंडिया रेडियो या आकाशवाणी बन गया। अपने पहले प्रसारण में उद्घोषक उषा मेहता ने कहा, इकतालीस दशमलव सात आठ मीटर पर एक अनजान जगह से यह नेशनल यह नेशनल कांग्रेस रेडियो है। नवंबर 1941 में रेडियो जर्मनी से नेताजी सुभाष चंद्र बोस का भारतीयों के नाम संदेश भारत में रेडियो के इतिहास में एक और प्रसिद्ध दिन रहा, जब नेताजी ने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। इसके बाद 1942 में आज़ाद हिंद रेडियो की स्थापना हुई, जो पहले जर्मनी से फिर सिंगापुर और रंगून से भारतीयों के लिए समाचार प्रसारित करता रहा। स्वतंत्रता के पश्चात से 16 नवंबर 2006 तक रेडियो केवल सरकार के अधिकार के था। धीरे धीरे आम नागरिकों के पास रेडियो की पहुंच के साथ इसका विकास हुआ। सरकारी संरक्षण में रेडियो का काफ़ी प्रसार हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में आकाशवाणी के पास छः रेडियो स्टेशन थे और उसकी पहुंच 11 प्रतिशत लोगों तक ही थी। आज आकाशवाणी के पास 223 रेडियो स्टेशन हैं और उसकी पहुंच निन्यानवे दशमलव एक फीसदी भारतीयों तक है। टेलीविज़न, चलिए टेलीविज़न से देखते हैं। दूरदर्शन का पहला प्रसारण 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रयोगात्मक आधार पर आधे घंटे के लिए शैक्षिक और विकास कार्यक्रमों के रूप में शुरू किया गया। उस समय दूरदर्शन का प्रसारण सप्ताह में सिर्फ तीन दिन आधा आधा घंटा होता था। तब इसको टेलीविज़न इंडिया नाम दिया गया था। बाद में 1975 में इसका हिंदी नामकरण दूरदर्शन नाम से किया गया। यह दूरदर्शन नाम इतना लोकप्रिय हुआ कि टीवी का हिंदी पर्याय बन गया। शुरुआती दिनों में दिल्ली भर में 18 टेलीविज़न सेट लगे थे और एक बड़ा ट्रांसमीटर लगा था। तब दिल्ली में लोग इसको कुतूहल और आश्चर्य के साथ देखते थे। इसके बाद दूरदर्शन ने धीरे धीरे अपने पैर पसारे और दिल्ली 1965, मुंबई 1972, कोलकाता 1975, चेन्नई 1975 में इसके प्रसारण की शुरुआत हुई। शुरुआत में तो दूरदर्शन यानी टीवी दिल्ली और आसपास के कुछ क्षेत्रों में ही देखा जाता था। दूरदर्शन को देश भर के शहरों में पहुंचाने की शुरुआत 80 के दशक में हुई थी। इसकी वजह थी उन्नीस सौ बयासी में दिल्ली में आयोजित किए जाने वाले एशियाई खेल थे। एशियाई खेलों के दिल्ली में होने का एक लाभ यह भी मिला कि श्वेत और श्याम दिखने वाले दूरदर्शन रंगीन हो गया था। फिर दूरदर्शन पर शुरू हुआ पारिवारिक कार्यक्रम हम लोग, जिसने लोकप्रियता के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। उन्नीस सौ चौरासी में देश के गांव-गांव में दूरदर्शन पहुंचने के पहुंचाने के लिए देश में लगभग हर दिन एक ट्रांसमीटर लगाया गया। चलिए भारत के सम, प्रमुख समाचार पत्र देखते हैं। List of famous newspapers in India. उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीयों द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र देखते हैं। समाचार पत्र है दोस्तों, फिर उसके संस्थापक हैं और संस्थापक या संपादक हैं, फिर वह किस भाषा में था और उसके प्रकाशन स्थान कौन सा था और वर्ष कौन सा था। अमृत बाजार पत्रिका दोस्तों के संस्थापक मोतीलाल घोष हैं और ये बांग्ला भाषा में था और प्रकाशन स्थान इसका कलकत्ता में था और उन्नीस सौ अड़सठ में यह प्रकाशित हुआ था। अमृत बाजार पत्रिका मोतीलाल घोष इसके संस्थापक और भाषा इसका अंग्रेजी था इस बार और कलकत्ता में प्रकाशित हुआ था वर्ष अट्ठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। सोम प्रकाश समाचार पत्र संस्थापक इसके ईश्वर चंद्र विद्यासागर हैं। बांग्ला भाषा में इसको प्रकाशित किया गया कलकत्ता में अट्ठारह सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित किया गया था। बंगवासी है दोस्तों, जोगिंदर नाथ बोस इसके संस्थापक हैं। बंगला भाषा में यह प्रकाशित हुआ था कलकत्ता में अट्ठारह सौ इकसठ में। संजीवनी है दोस्तों, संजीवनी के संस्थापक हैं के के मिश्रा और बांग्ला भाषा में यह कलकत्ता में प्रकाशित हुआ था। हिंदू है दोस्तों, हिंदू समाचार पत्र के संस्थापक वीर राघवाचारी हैं। अंग्रेजी भाषा में यह प्रकाशित हुआ हुआ था मद्रास में अट्ठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। केसरी केसरी है दोस्तों समाचार पत्र बाल गंगाधर तिलक ने प्रकाशित किया था मराठी भाषा में बम्बई में अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। मराठा समाचार पत्र के प्र, के संस्थापक बाल गंगाधर तिलक हैं और अंग्रेजी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था। हिंदू समाचार पत्र के संपादक एम जी रानाडे हैं और अंग्रेजी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था बम्बई में अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। नेटिव ओपिनियन दोस्तों हैं समाचार पत्र और इसके संपादक वी एन मांडलिक हैं और अंग्रेजी भाषा में इन्होंने बम्बई में अट्ठारह सौ चौंसठ में प्रकाशित किया था। बंगाली बंगाली दोस्तों है समाचार पत्र, इसको संपादित किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने और अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया था कलकत्ता में अट्ठारह सौ उन्यासी में। भारत मित्र है दोस्तों, भारत मित्र के संपादक बाला मुकुंद हैं, बाला मुकुंद गुप्त हैं, हिंदी में इन्होंने प्रकाशित किया था। हिंदुस्तान समाचार पत्र के संपादक मदन मोहन मालवीय हैं, हिंदी में इन्होंने प्रकाशित किया था। हिंदुस्तान समाचार पत्र के संस्थापक दोस्तों रामपाल सिंह हैं और हिंदी में इन्होंने प्रकाशित किया था काला कांकर उत्तर प्रदेश में। बम्बई दर्पण दोस्तों समाचार पत्र के संस्थापक हैं दोस्तों बालकृष्ण शास्त्री, मराठी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था बम्बई में अट्ठारह सौ बत्तीस ईस्वी में। कवि वचन सुधा के समाचार पत्र के संपादक भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं, हिंदी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था उत्तर प्रदेश में अट्ठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र मैगजीन समाचार पत्र दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इसके संपादक रहे थे और हिंदी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था उत्तर प्रदेश में अट्ठारह सौ बहत्तर में। हिंदुस्तान स्टैंडर्ड दोस्तों के संस्थापक रहे हैं सच्चिदानंद सिन्हा और अंग्रेजी भाषा में इन्होंने किया था प्रकाशित अट्ठारह सौ निन्यानबे में। ज्ञान प्रदायिनी के संस्थापक रहे हैं दोस्तों नवीन चंद्र राय और हिंदी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था अट्ठारह सौ छाछठ ईस्वी में। हिंदी प्रदीप के संपादक रहे हैं बालकृष्ण भट्ट और हिंदी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था उत्तर प्रदेश में अट्ठारह सौ सतहत्तर में। इंडियन रिव्यू के संपादक रहे हैं जी ए नटेशन, अंग्रेजी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था मद्रास में। मॉडर्न रिव्यू, मॉडर्न रिव्यू के संपादक रहे हैं रामानंद चटर्जी और अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित हुआ था कलकत्ता में, अंग्रेजी भाषा में कलकत्ता में प्रकाशित हुआ था। यंग इंडिया के संपादक रहे दोस्तों महात्मा गांधी, अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया गया था अहमदाबाद में आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस में।
नवजीवन समाचार पत्र के संपादक रहे हैं महात्मा गांधी। हिंदी हिंदी और गुजराती भाषा में प्रकाशित किया गया था अहमदाबाद में सात अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को। हरिजन हरिजन दोस्तों समाचार पत्र के संपादक दोस्तों रहे महात्मा गांधी और हिंदी भाषा में, हिंदी और गुजराती भाषा में संपादित किया गया पूना में ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस को प्रकाशित किया गया था। इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस नामक समाचार पत्र के संपादक रहे हैं मोतीलाल नेहरू। अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ उन्नीस में। आज आज समाचार पत्र के संपादक रहे हैं शिव प्रसाद गुप्ता और हिंदी भाषा में इन्होंने प्रकाशित किया था। चलिए दोस्तों, भारत के महत्वपूर्ण दिवस जनवरी से दिसंबर तक देखते हैं। एक जनवरी को दोस्तों मनाया जाता है सेना चिकित्सा कोर स्थापना दिवस और नया साल दिवस मनाया जाता है एक जनवरी को। तीन जनवरी को दोस्तों शाकंभरी जयंती मनाई जाती है। चार जनवरी को लुई ब्रेल दिवस मनाया जाता है। पाँच जनवरी को गुरु गोविंद सिंह जयंती मनाई जाती है। सात जनवरी को राजिम भक्तिन माता जयंती मनाई जाती है। नौ जनवरी को प्रवासी अनिवासी एनआरआई भारतीय दिवस मनाया जाता है। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। ग्यारह से सत्रह जनवरी को राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जाता है। ग्यारह जनवरी को लाल बहादुर शास्त्री स्मृति दिवस मनाया जाता है। बारह जनवरी को दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस भारत में मनाया जाता है और स्वामी विवेकानंद की जयंती में। पंद्रह जनवरी को दोस्तों थल सेना दिवस मनाया जाता है भारत में और इक्कीस जनवरी को मणिपुर स्थापना दिवस, मेघालय स्थापना दिवस, त्रिपुरा स्थापना दिवस, वीर हेमू कड़ादी बलिदान दिवस मनाया जाता है। तेईस जनवरी तेईस जनवरी दोस्तों नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती मनाई जाती है और देश प्रेम दिवस मनाया जाता है। चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। पच्चीस जनवरी को हिमाचल प्रदेश स्थापना दिवस मनाया जाता है। छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है और जम्मू और कश्मीर स्थापना दिवस मनाया जाता है। अट्ठाईस जनवरी को दोस्तों लाला लाजपत राय जयंती मनाई जाती है। तीस जनवरी को महात्मा गांधी स्मृति दिवस मनाया जाता है। शोक दिवस मनाया जाता है। सर्वोदय दिवस मनाया जाता है। नशा मुक्ति संकल्प और शपथ दिवस मनाया जाता है। विश्व कुष्ठ उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। जनवरी का अंतिम रविवार विश्व कुष्ठ रोग निवारण उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। ग्यारह फरवरी को पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्मृति दिवस मनाया जाता है। बारह फरवरी को महर्षि दयानंद सरस्वती का जन्म दिवस मनाया जाता है। तेरह फरवरी को सरोजनी नायडू की जयंती मनाई जाती है। चौदह फरवरी को वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। अट्ठारह फरवरी को रामकृष्ण परमहंस जयंती मनाई जाती है। उन्नीस फरवरी को छत्रपति शिवाजी जयंती मनाई जाती है। बीस फरवरी को अरुणाचल प्रदेश स्थापना दिवस मनाया जाता है। इक्कीस फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। बाईस फरवरी को कस्तूरबा गांधी स्मृति दिवस मनाया जाता है और मौलाना आज़ाद स्मृति दिवस मनाया जाता है बाईस फरवरी को। चौबीस फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है और छब्बीस फरवरी को वीर सावरकर स्मृति दिवस मनाया जाता है। सत्ताईस सत्ताईस फरवरी को चंद्रशेखर आज़ाद शहीद दिवस मनाया जाता है।
अट्ठाईस फरवरी को दोस्तों राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, कमला नेहरू स्मृति दिवस मनाया जाता है और राजेंद्र प्रसाद स्मृति दिवस मनाया जाता है। फरवरी का दूसरे रविवार को विश्व विवाह दिवस मनाया जाता है और चार फर चार मार्च को दोस्तों राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस औद्योगिक संस्थानों की सुरक्षा के लिए और श्री श्री काशी विश्वनाथ श्री श्रृंगार दिवस वाराणसी में मनाया जाता है। चार से ग्यारह मार्च को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय महिला सप्ताह मनाया जाता है। आठ मार्च को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। चौदह मार्च को दोस्तों पाई दिवस मनाया जाता है। पंच पंद्रह मार्च को काशी राम जयंती मनाई जाती है। कांशी राम जयंती मनाई जाती है। अठारह मार्च को आयुध निर्माण दिवस मनाया जाता है। इक्कीस मार्च को दोस्तों नवरोज इक्कीस मार्च को नवरोज विश्व वानिकी दिवस, विश्व कठपुतली दिवस, विश्व कठपुतली दिवस, रंग भेद, जाति भेद, नस्लीय भेदभाव उन उन्मूलन हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस और विश्व कविता दिवस मनाया जाता है इक्कीस मार्च को। बाईस मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। भगत सिंह और सुखदेव राजगुरु का शहीदी दिवस और मनाया जाता है और राम मनोहर लोहिया का जन्म दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च को। चौबीस मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है और पच्चीस मार्च को गणेश शंकर विद्यार्थी बलिदान दिवस मनाया जाता है। छब्बीस मार्च को बांग्लादेश मुक्ति दिवस मनाया जाता है। सत्ताईस मार्च को विश्व रंगमंच या नाटक दिवस मनाया जाता है। तीस मार्च को राजस्थान दिवस अथवा राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है। इकतीस मार्च को वित्तीय वर्ष समाप्ति दिवस मनाया जाता है। एक अप्रैल को उड़ीसा स्थापना दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मूर्ख दिवस, बैंकों की वार्षिक लेखाबंदी दिवस मनाया जाता है। दो अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। तेरह अप्रैल को जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस मनाया जाता है। चौदह अप्रैल को अग्निशमन दिवस, भीमराव अंबेडकर स्मरण दिवस मनाया जाता है। पंद्रह अप्रैल को गुरु नानक देव जन्म दिवस मनाया जाता है। सत्रह अप्रैल को दोस्तों विश्व हीमोफीलिया दिवस, सर्वपल्ली राधाकृष्णन स्मृति दिवस, तात्या टोपे स्मृति दिवस मनाया जाता है सत्रह अप्रैल को। अट्ठारह अप्रैल को विश्व विरासत धरोहर दिवस मनाया जाता है। इक्कीस अप्रैल को भारतीय सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। बाईस अप्रैल को पृथ्वी वसुंधरा दिवस मनाया जाता है। तेईस अप्रैल को विश्व पुस्तक दिवस अथवा विश्व पुस्तक कॉपीराइट दिवस और अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया जाता है। पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। उनतीस अप्रैल को विश्व नृत्य दिवस मनाया जाता है। अप्रैल के अंतिम शनिवार को विश्व पशु चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। एक मई को महाराष्ट्र राज्य का दर्जा दिवस मनाया जाता है। गुजरात राज्य का दर्जा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस एक मई को मनाया जाता है। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। छः मई को मोतीलाल नेहरू जयंती मनाई जाती है। मई के पहले रविवार को विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। मई का पहला मंगलवार विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस, विश्व थैलसीमिया दिवस मनाया जाता है। ग्यारह मई को दोस्तों राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। ग्यारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है। मई के दूसरे रविवार को विश्व मातृ दिवस मनाया जाता है। पंद्रह मई को विश्व परिवार दिवस मनाया जाता है। सोलह मई को सिक्किम स्थापना दिवस मनाई जाती है और सत्रह मई को विश्व दूरसंचार दिवस मनाया जाता है। अट्ठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है।
इक्कीस मई को राजीव गांधी स्मृति दिवस मनाया जाता है। विश्व सांस्कृतिक विविधता बातचीत और विकास दिवस मनाया जाता है। बाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस और राजा राममोहन राय जयंती मनाई जाती है। पच्चीस मई को रास बिहारी बोस जयंती और अफ्रीका दिवस मनाया जाता है। सत्ताईस मई को जवाहरलाल नेहरू स्मृति दिवस मनाया जाता है। अट्ठाईस मई को वीर सावरकर जयंती मनाई जाती है। तीस मई को गोवा राज्य का दर्जा दिवस मनाया जाता है। इकतीस मई को विश्व धूम्रपान निषेध दिवस मनाया जाता है। एक जून को अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस, विश्व दुग्ध दिवस, वास्तुकला दिवस, दादा भाई नौरोजी स्मृति दिवस मनाया जाता है। चार जून को बाल यातना एवं अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, गुरु गो गोलवलकर स्मृति दिवस मनाया जाता है। आठ जून को विश्व महासागर दिवस और विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाया जाता है। नौ जून को बिरसा मुंडा शहीद दिवस झारखंड में मनाया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय अभिलेख दिवस मनाया जाता है। दस जून को दृष्टि दृष्टिदान संकल्प दिवस मनाया जाता है। ग्यारह जून को सेतुबंध रामेश्वर प्रतिष्ठा दिवस मनाया जाता है और आचार्य राम श्री राम शर्मा की पुण्यतिथि मनाई जाती है। बारह जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है। तेरह जून को ऊधम सिंह शहीद दिवस मनाया जाता है। चौदह जून को विश्व रक्तदान दिवस, छत्रपति शिवाजी राज्याभिषेक दिवस मनाया जाता है चौदह जून को। सोलह जून को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। सत्रह जून को विश्व रेगिस्तान तथा सूखा रोकथाम दिवस मनाया जाता है। अट्ठारह जून को अंतर्राष्ट्रीय पिकनिक दिवस, महारानी लक्ष्मीबाई बलिदान दिवस, गोवा क्रांति दिवस मनाया जाता है। उन्नीस जून को विश्व एथनिक दिवस मनाया जाता है। बीस जून को विश्व शरणार्थी रिफ्यूजी दिवस मनाया जाता है। इक्कीस जून को विश्व संगीत दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। जून का तीसरा रविवार दोस्तों, जून का तीसरा रविवार को विश्व पिता दिवस मनाया जाता है। तेईस तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ का स्थापना दिवस, रथ यात्रा, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्मृति दिवस, अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस मनाया जाता है। चौबीस जून को वीरांगना रानी दुर्गावती बलिदान दिवस मनाते हैं। छब्बीस जून को अंतर्राष्ट्रीय मादक द्रव्य निषेध नशा मुक्ति निवारण दिवस और अंतर्राष्ट्रीय देह व्यापार विरोधी दिवस, अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय दिवस छब्बीस जून को मनाया जाता है। उनतीस जून को सांख्यिकी दिवस प्रोफेसर प्रशांत चंद्र के जन्मदिन पर मनाते हैं और तीस जून को हुल क्रांति दिवस मनाया जाता है। एक जुलाई को चिकित्सक दिवस, डॉक्टर्स दिवस, डॉक्टर विधान चंद्र राय का जन्म दिवस और अंतर्राष्ट्रीय चुटकुला दिवस, भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना दिवस, राजर्षि पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम दास टंडन स्मृति दिवस एक जुलाई को मनाते हैं। एक जुलाई से सात जुलाई को वन महोत्सव सप्ताह मनाते हैं। दो जुलाई को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय खेल पत्रकार दिवस मनाते हैं। तीन जुलाई को श्री लस श्री लस्तान गोस्वामी का तिरोभाव दिवस, वायु परीक्षा दिवस, तेरा पंथ स्थापना दिवस जैनों का और बौद्धों का धर्म चक्र प्रवर्तन दिवस सारनाथ में तीन जुलाई को मनाते हैं। जुलाई का पहला शनिवार अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता कोऑपरेटिव दिवस मनाते हैं। चार जुलाई को स्वामी विवेकानंद स्मृति दिवस मनाते हैं। छः जुलाई को श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती मनाते हैं। नौ जुलाई को राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस मनाया जाता है। ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाते मनाते हैं और तेरह जुलाई को शहीद दिवस मनाते हैं। चौदह जुलाई को वायु परीक्षा दिवस मनाते हैं। पंद्रह जुलाई को श्री सनातन गोस्वामी का तिरोभाव दिवस, तेरह पंथ स्थापना दिवस मनाते हैं। सोलह जुलाई को साझा सेवा केंद्र दिवस, वीर शासन जयंती दिवस मनाते हैं। अट्ठारह जुलाई को नेल्सन मंडेला दिवस मनाते हैं। जुलाई के तीसरे रविवार को राष्ट्रीय आइसक्रीम दिवस मनाते हैं। बाईस जुलाई को दोस्तों राष्ट्रीय प्रसारण दिवस, बाल गंगाधर तिलक जन्म दिवस, चंद्रशेखर आज़ाद जन्म दिवस मनाते हैं। चौबीस जुलाई को आयकर दिवस मनाते हैं। छब्बीस जुलाई को विजय दिवस मनाते हैं, कारगिल और शौर्य स्मृति दिवस के रूप में मनाते हैं। सत्ताईस जुलाई को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना दिवस मनाते हैं, सीआरपीएफ की स्थापना दिवस मनाते हैं सत्ताईस जुलाई को। अट्ठाईस जुलाई को विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस मनाते हैं। इकतीस जुलाई को मुंशी प्रेमचंद जयंती मनाते हैं। एक अगस्त को विश्व स्तनपान दिवस, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन जयंती और लोकमान्य तिलक स्मृति दिवस मनाते हैं एक अगस्त को। एक से सात अगस्त को विश्व स्तनपान सप्ताह मनाते हैं। दो अगस्त को संस्कृत दिवस मनाते हैं। तीन अगस्त को दोस्तों मैथिली शरण गुप्त जयंती मनाते हैं और मुक्ति दिवस मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मैत्री दिवस मनाते हैं। चार अगस्त को चौरसिया दिवस मनाते हैं। छः अगस्त को हिरोशिमा परमाणु विरोधी दिवस मनाते हैं। सात अगस्त को रविंद्रनाथ टैगोर स्मृति दिवस मनाते हैं। अगस्त का प्रथम रविवार अंतर्राष्ट्रीय मैत्री मित्रता मैत्रीय मित्रता दिवस मनाते हैं और आठ अगस्त को विश्व नाग, वरिष्ठ नागरिक दिवस मनाते हैं। नौ अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस, विश्व आदिवासी दिवस और भारतीय क्रांति दिवस और नागासाकी दिवस, दक्षिण अफ्रीका में महिलाओं की एकजुटता कर संघर्ष का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं नौ अगस्त को। दस अगस्त को डेंगू निरोधक दिवस मनाते हैं। ग्यारह अगस्त को खुदीराम बोस दिवस शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। बारह अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, पुस्तकाध्यक्ष दिवस मनाते हैं और तेरह अगस्त को अंगदान दिवस मनाते हैं। पंद्रह अगस्त को दोस्तों स्वतंत्रता दिवस, विंध्याचली, भीमचंडी जयंती, योगी अरविंद जयंती मनाते हैं। सत्रह अगस्त को मदन लाल ढींगरा स्मृति दिवस मनाते हैं। उन्नीस अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस, विश्व मानवीय दिवस मनाते हैं। बीस अगस्त को सद्भावना दिवस और राजीव गांधी जयंती दिवस मनाते हैं और विश्व मच्छर दिवस मनाते हैं बीस अगस्त को। ऊर्जा अक्षय दिवस, संत लोंगोवाल स्मृति दिवस मनाते हैं बीस अगस्त को। तेईस अगस्त को दोस्तों दास व्यापार और उसके उन्मूलन की याद में अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं और छब्बीस अगस्त को मदर टेरेसा जयंती, महिला समानता दिवस, नामीबिया दिवस मनाते हैं छब्बीस अगस्त को और उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस ध्यानचंद के जन्मदिन पर और तेलुगु भाषा दिवस मनाते हैं उनतीस अगस्त को। तीस अगस्त को दोस्तों लघु उद्योग दिवस मनाते हैं। एक से सात सितंबर को पोषण सप्ताह मनाते हैं। दो सितंबर को नारियल दिवस मनाते हैं। चार सितंबर को अघोरेश्वर भगवान राम जयंती काशी में और दादा भाई नौरोजी जयंती मनाते हैं। पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जन्म दिवस और स्वामी हरिदास जयंती महोत्सव वृंदावन में और मदर टेरेसा स्मृति दिवस मनाते हैं पाँच सितंबर को। आठ सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। दस सितंबर को हरियाणा राज्य का दर्जा दिवस, पंजाब राज्य का दर्जा दिवस, आचार्य भिक्षु निर्वाण दिवस और पंडित गोविंद बल्लभ पंत दिवस मनाते हैं।
ग्यारह सितंबर को दोस्तों विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस, विनोबा भावे विनोबा भावे जयंती और महादेवी वर्मा स्मृति दिवस ग्यारह सितंबर को मनाते हैं। तेरह सितंबर को दोस्तों मनाया जाता है ब्रह्मानंद लोधी स्मृति दिवस। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। पंद्रह सितंबर को अभियंता इंजीनियर दिवस मनाते हैं और सोलह सितंबर को विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाते हैं। सत्रह सितंबर को विश्वकर्मा जयंती मनाते हैं। बीस सितंबर को RAILWAY पुलिस बल स्थापना दिवस मनाया जाता है। इक्कीस सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति और अहिंसा दिवस, अल्जाइमर दिवस, विश्व शांति दिवस मनाया जाता है। बाईस सितंबर को गुरु नानक देव पुण्य दिवस, गुलाब दिवस कैंसर के रोगियों के कल्याण के लिए मनाया जाता है। चौबीस सितंबर को विश्व सफाई दिवस मनाते हैं। पच्चीस सितंबर को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती मनाते हैं। छब्बीस सितंबर को विश्व मूक बधिर दिवस मनाते हैं। सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस, राजा राम मोहन राय स्मृति दिवस, सरदार भगत सिंह जन्म दिवस मनाया जाता है। उनतीस सितंबर को ईश्वर चंद्र विद्यासागर जयंती और विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है। उनतीस सितंबर को। तीस सितंबर को बैंकों की अर्धवार्षिक लेखाबंदी मनाई जाती है। सितंबर का अंतिम सप्ताह को विश्व मेरीटाइम दिवस मनाते हैं। एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस मनाते हैं और रक्तदान दिवस मनाते हैं। एक से सात अक्टूबर को दोस्तों वन्य जीव सप्ताह मनाते हैं। दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जन्म दिवस मनाते हैं, लाल बहादुर शास्त्री जन्म दिवस मनाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छता दिवस दो अक्टूबर को मनाते हैं। दो से आठ अक्टूबर को मद्य निषेध सप्ताह मनाते हैं और तीन अक्टूबर को विश्व प्राकृतिक पर्यावास दिवस, जर्मन एकीकरण दिवस मनाते हैं। चार अक्टूबर को विश्व पशु कल्याण दिवस मनाते हैं। पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस, वरिष्ठ नागरिक दिवस मनाते हैं। छः अक्टूबर को खत्री दिवस, साई बाबा महासमाधि दिवस और विश्व वन्य प्राणी दिवस मनाते हैं। अक्टूबर का पहला सोमवार विश्व आवास दिवस, विश्व हैबिटेट दिवस मनाते हैं। आठ अक्टूबर को वायु वायु भारतीय वायुसेना दिवस और मुंशी प्रेमचंद्र स्मृति दिवस मनाते हैं। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाते हैं। नौ से चौदह अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक सप्ताह मनाते हैं। नौ चार से दस अक्टूबर को विश्व अंतरिक्ष सप्ताह मनाते हैं। दस अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक दिवस, चरखा दिवस, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। ग्यारह अक्टूबर को लोकनायक जयप्रकाश नारायण जयंती मनाते हैं। चौदह सॉरी बारह अक्टूबर को विश्व दृष्टि दिवस, राम मनोहर लोहिया स्मृति दिवस, विश्व प्राकृतिक आपदा रोकथाम दिवस और कोलंबस दिवस मनाते हैं। चौदह अक्टूबर को विश्व मानक दिवस मनाते हैं। अक्टूबर का दूसरे बुधवार को अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक आपदा निवारण दिवस मनाते हैं। अक्टूबर के दूसरे गुरुवार को विश्व दृष्टि दिवस मनाते हैं। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाते हैं। सत्रह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। बीस अक्टूबर को मनाते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ऑस्टियोपोरोसिस दिवस मनाते हैं। इक्कीस अक्टूबर को आज़ाद हिंद फौज स्थापना दिवस, विश्व आयोडीन न्यूनता विकार दिवस मनाते हैं और चौबीस अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस, संयुक्त राष्ट्र संघ स्थापना दिवस, विश्व विकास दिवस के रूप में मनाया जाता है। छब्बीस अक्टूबर को गणेश शंकर विद्यार्थी जयंती मनाई जाती है। तीस अक्टूबर को विश्व मितव्ययिता दिवस मनाया जाता है।
इकतीस अक्टूबर को इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि मनाई जाती है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती मनाई जाती है। संकल्प दिवस मनाया जाता है और राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। चौबीस से तीस अक्टूबर को अक्टूबर निरस्त्रीकरण सप्ताह मनाते हैं। छः नवंबर को युद्ध तथा सेना संघर्षों में पर्यावरण शोषण की रोकथाम के हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं। नौ, आठ नवंबर को विद्यापति स्मृति दिवस मनाते हैं। नौ नवंबर को उत्तरांचल राज्य गठन दिवस, श्री काशी विश्वनाथ प्रतिष्ठा दिवस, कानूनी सेवा दिवस मनाया जाता है। दस नवंबर को दोस्तों परिवहन दिवस, वन शहीद दिवस, शांति एवं विकास हेतु विश्व विज्ञान दिवस मनाते हैं। ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जन्म दिवस मनाया जाता है। चौदह नवंबर को बाल दिवस और विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। चौदह से बीस नवंबर को राष्ट्रीय पुस्तकालय सप्ताह मनाते हैं। पंद्रह नवंबर को झारखंड राज्य गठन दिवस मनाते हैं और बिरसा मुंडा जयंती मनाते हैं। सोलह नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहनशीलता दिवस मनाते हैं। सत्रह नवंबर को लाला लाजपत राय बलिदान दिवस मनाते हैं। विश्व विद्यार्थी दिवस, राष्ट्रीय मिर्गी दिवस सत्रह नवंबर को मनाते हैं। उन्नीस नवंबर को इंदिरा गांधी जयंती और विश्व नागरिक दिवस मनाते हैं। बीस नवंबर को अफ्रीका औद्योगिकीकरण दिवस, सार्वभौमिक बाल दिवस मनाते हैं और बाल अधिकार दिवस भी मनाते हैं बीस नवंबर को। इक्कीस नवंबर को विश्व दूरदर्शन दिवस और यूनेस्को में दर्शन शास्त्र दिवस मनाते हैं। बाईस नवंबर को झलकारी जयंती मनाते हैं। चौबीस नवंबर को गुरु तेग बहादुर की शहीदी दिवस मनाते हैं। पच्चीस नवंबर को महिला, महिलाओं के विरुद्ध हिंसा उन्मूलन अंतर्राष्ट्रीय दिवस और विश्व मांसाहार निषेध दिवस मनाते हैं। छब्बीस नवंबर को विद्यापति स्मृति दिवस और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है। उनतीस नवंबर को दोस्तों मनाया जाता है फिलिस्तीन के लोगों के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस, सीमा सुरक्षा बल स्थापना दिवस और नागालैंड स्थापना दिवस मनाया जाता है। दो दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाते हैं। तीन दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जयंती, भोपाल गैस त्रासदी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाते हैं। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाते हैं। पाँच दिसंबर को योगी अरविंद स्मृति दिवस, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं सामाजिक विकास हेतु स्वयंसेवी दिवस मनाते हैं। छः दिसंबर को मनाया जाता है भीमराव अंबेडकर स्मृति दिवस, नागरिक सुरक्षा स्थापना दिवस, गृह रक्षा दिवस, होमगार्ड स्थापना दिवस मनाते हैं। सात दिसंबर को भारतीय सशस्त्र सेना सेना झंडा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन दिवस और आठ से चौदह दिसंबर को अखिल भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह मनाते हैं। नौ दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार रोधी दिवस मनाते हैं। दस दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस, राजगोपालाचार्य जयंती, विश्व प्रसारण बाल दिवस, दत्तात्रेय जयंती, शहीद वीर नारायण सिंह बलिदान दिवस, त्रिपुर त्रिपुरा महा महाविद्या तथा अन्नपूर्णा जयंती, जीव अधिकार दिवस मनाते हैं दस दिसंबर को। ग्यारह दिसंबर को यूनिसेफ दिवस, संत ज्ञानेश्वर समाधि दिवस, विश्व बालकोष दिवस मनाते हैं। बारह दिसंबर को स्वदेशी दिवस मनाया जाता है और तेरह दिसंबर को महाराज छत्रसाल परम धाम दिवस मनाया जाता है। चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, पंद्रह दिसंबर को सरदार पटेल स्मृति दिवस, आचार्य श्री तुलसी दीक्षा दिवस मनाते हैं। अट्ठारह दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस, मदन मोहन मालवीय जयंती, गुरु घासीदास जयंती और मद्य निषेध दिवस और अंतरना अंतर्राष्ट्रीय घुमंतु घुमंतु दिवस मनाते हैं।
उन्नीस दिसंबर को नरसिंह मेहता जयंती मनाया जाता है। बीस दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस मनाते हैं। बाईस दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाते हैं। तेईस दिसंबर को किसान दिवस, चौधरी चरण सिंह जन्म दिवस, स्वामी श्रद्धानंद बलिदान दिवस मनाते हैं। चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाते हैं। पच्चीस दिसंबर को महामाना मालवीय जन्मतिथि, ईसा मसीह जयंती और क्रिसमस डे मनाते हैं। सत्ताईस दिसंबर को मिर्ज़ा गालिब जयंती मनाते हैं। अट्ठाईस दिसंबर को दोस्तों राजगोपालचारी राजगोपालचार्य स्मृति दिवस मनाते हैं। उनतीस दिसंबर को सुमित्रा नंदन पंत स्मृति दिवस, विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। चलिए दोस्तों भारत की प्रमुख जनजातियां देखते हैं। आदिवासी शब्द दो शब्दों आदि और वासी से मिलकर बना है और इसका मूल अर्थ निवास होता है। भारत की जनसंख्या का आठ दशमलव छः प्रतिशत हिस्सा आदिवासियों का है। संविधान में आदिवासियों के लिए अनुसूचित जनजाति पद का उपयोग किया गया है। भारत के प्रमुख आदिवासी समुदायों में धुनहार और धनवार, संथाल, गोंड, मुंडा, खड़िया, हो, बोडो, भील, खासी, सहरिया, गरासिया, मीणा, उरांव, बिरहोर आदि हैं। आदिवासियों का अपना धर्म है। ये प्रकृति पूजक हैं और जंगल, पहाड़, नदियों एवं सूर्य की आराधना करते हैं। माना जाता है कि हिंदुओं के देव भगवान शिव की मूल रूप से एक आदिवासी देवता थे और आर्यों ने भी उन्हें देवता के रूप में स्वीकार कर लिया। चलिए भारत के प्रमुख राज्य से उनकी जनजातियां देखते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में जनजातियां हैं बुक्सा, थारू, महागीर, शोर्क, खरवार, राजी और जौनसारी जनजातियां हैं उत्तर प्रदेश में। उड़ीसा राज्य में जनजातियां पाई जाती हैं बैगा, बंजारा, बड़छोर, चेंचू, गड़ाबा, गोंड, होस, जटायु, जुआंग, खरिया, कोल, खोंड, खोया, कोया, उरांव, संथाल, सहारा और मंडोप्तु हैं उड़ीसा की जनजातियां। अरुणाचल प्रदेश में जनजाति पाई जाती है अबोर, अक्का, अपटामिस, बर्मास, डफला, गालोंग, गोम्बा, कामपाती, खोभा, मिशमी, सिंगपो और सिडुक सिडुकपेन हैं अरुणाचल प्रदेश की जनजातियां। उत्तरांचल की जनजातियां हैं दोस्तों भोटिया, जौनसारी और राजी उत्तरा उत्तराखंड की जनजातियां हैं। आंध्र प्रदेश की जनजातियां चेंचू, कोचा, गुड़ावा, जाटापा, कोंडा, डोरस, कोंडा कपूर, कोंडा रेड्डी, खोंड और सुगेलिस, लंबाडिस, येल्डिस, एरुकुलास, भील, गोंड, कोलम, प्रधान और वाल्मीकि जनजाति आंध्र प्रदेश की है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जनजातियां ओंगी आरबा हैं, उत्तरी सेंटिनली हैं, सेंटिनली हैं और अंडमान निकोबारी और सोपान हैं। असम व नागालैंड की जनजाति बोडो, डिमसा गारो, खासी, कुकी, मिजो, मिकिर, नागा, अबोर, डाफला, मिशमिश, अपतिनिस, अपतनिस, सिंधो, अंगानी, ये सारी असम और नागालैंड की जनजातियां हैं। गुजरात की जनजाति दोस्तों कथोड़ी, सिद्दिस, कोलघा, कोटवालिया, पाधर, टोड़िया, बदाली और पटेलिया हैं।
झारखंड की जनजाति दोस्तों संथाल, असुर, बैगा, बंजारा, बिरहोर, गोंड, हो, खरिया, खोंड, मुंडा, कोरवा, भूमिज, मल पहाड़िया, सूर्या पहाड़िया, बिझिया, चेरू, लोहरा, उरांव, खरवार, कोल और भील जनजातियां झारखंड की हैं। हिमाचल प्रदेश की जनजातियां दोस्तों गद्दी, गुर्जर, लाहौल, लांबा, पंगवाल, किन्नौरी और बकरायल हैं। छत्तीसगढ़ की जनजातियां कोरकू, भील, बैगा, गोंड, अगरिया, भरिया, कोरबा, कोल, उरांव, प्रधान, नगेशिया, हलवा, भतरा, मांडिया, सहरिया, कमारवा, कंवर छत्तीसगढ़ की जनजातियां हैं। पंजाब की जनजातियां गद्दी और स्वांगला और भोट हैं। मणिपुर की जनजातियां हैं कुकी, अंगामी, मिजो, पुरुम और सीमा। मेघालय की जनजातियां हैं खासी, जयंतिया और गारो। तमिलनाडु की जनजातियां टोडा, कडार, इकला, कोटा, आयडान, अरदा, अरंदान, कुट्टूनायक, कोरा, कोराग, कुरुचियान, मासेर, कुरुम्बा, कुरुमान, मुथुवान, पनिया, थुलिया, मलयाली, इरावन्नल, इरावल्लन और कन्निकर, मन्नान, उरासिल, विसावन और इरुला हैं। त्रिपुरा की जनजातियां लुशाई, माघ, हलम, खसिया, भूटिया, मुंडा, संथाल, भील, जमानिया, रियांग और ऊंचाई है। कर्नाटक की जनजातियां गौठालू, हक्की, पिक्की, इरा, इरा, इरुगा, जेनु, कुरुव, मलाईकुड, भील, गोंड, टोडा, वर्ली, चेंचू, कोया, अनार्दन, येरवा, होलिया और कोरमा हैं। कश्मीर की जनजाति गुर्जर है। केरल की जनजाति कडार, इरुला, मुथुवन, कनिक्कर, मलनकुरावन, मलरारायण, मालवेतन, मालायन, मन्नान, उल्तानन, उल, उल्लातन, युराली, विशावन, अनार्दन, कहुरानारकन, कोरगा, कोटा, कुरियायन, कुरुमान, पनिया, पुलिया, पुलायन, मल्लार और कुरुम्बा हैं। महाराष्ट्र की जनजाति भील, गोंड, अगरिया, असुरा, भारिया, कोया, वर्ली, कोली, डूका, बैगा, गाडावास, कामर, खाड़िया, कोंडा, कोल, कोलम, कोरकू, कोरबा, मुंडा, उरांव, प्रधान और बघरी हैं। राजस्थान की जनजाति मीणा, भील, गरासिया, सहरिया, सांसी, दमोर, मेव, रावत, मेरात, कुमोली आदि हैं। पश्चिम बंगाल की जनजाति होस, कोरा, मुंडा, उरांव, भूमिज, संथाल, गेरो, लेपचा, असुर, बैगा, बंजारा, भील, गोंड, बिरहोर, खोंड, कोरबा और लोहरा हैं। चलिए दोस्तों भारत के प्रमुख शिखर देखते हैं। पर्वत शिखर है दोस्तों, फिर समुद्र तल से ऊंचाई है। केटू की केटू की ऊंचाई है 8611 मीटर, कंचनजंगा की ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर, नंगा पर्वत की ऊंचाई है आठ हज़ार एक सौ अट्ठाईस मीटर, ग्रोसर ब्रह्म की ऊंचाई है दोस्तों आठ हज़ार अड़सठ मीटर, ब्रॉड पीक की ऊंचाई है आठ हज़ार सैंतालीस मीटर।
दिस्ते गिलसर की ऊंचाई है आठ सात हज़ार आठ सौ पचासी मीटर। मासेर ब्रह्म पूर्वी की ऊंचाई है दोस्तों सात हज़ार आठ सौ इक्यासी मीटर। नंदा देवी की ऊंचाई सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर। माशेर ब्रह्म पश्चिमी की ऊंचाई है दोस्तों सात हज़ार आठ सौ छः मीटर। राकापोशी की ऊंचाई है सात हज़ार सात सौ अट्ठासी मीटर। कामेत की ऊंचाई है सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर। सा, सासेर कांगड़ी सासेर कांगड़ी पर्वत की ऊंचाई दोस्तों पर्वत शिखर की ऊंचाई है सात हज़ार छः सौ बहत्तर मीटर। सिंक्यांग कांगड़ी की ऊंचाई है दोस्तों सात हज़ार पाँच सौ चौवालीस मीटर। सिया कांगड़ी की ऊंचाई है सात हज़ार चार सौ बाईस मीटर की। चौखंभा बद्रीनाथ शिखर की ऊंचाई है सात हज़ार एक सौ अड़तीस मीटर और त्रिशूल की ऊंचाई है दोस्तों सात हज़ार एक सौ अड़तीस मीटर। ननकून ननकून की ऊंचाई है दोस्तों सात हज़ार एक सौ पैंतीस मीटर। पहुनरी की पहुना पहुनरी की ऊंचाई दोस्तों सात हज़ार एक सौ अट्ठाईस मीटर और कांटों की ऊंचाई है सात हज़ार नब्बे मीटर। नदियां देखते हैं और नदियों की लंबाई देखते हैं। ब्रह्मपुत्र की लंबाई है दो हज़ार नौ सौ किलोमीटर, सिंधु की लंबाई है दो हज़ार आठ सौ अस्सी किलोमीटर, गोदावरी की लंबाई है दो हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर, गंगा की लंबाई है दोस्तों पच्चीस सौ दो हज़ार सो गंगा नदी की लंबाई है दो हज़ार दो सौ पच्चीस मीटर की, दो हज़ार दो सौ पच्चीस मीटर की, यहाँ पे गलत टाइप हो गया है। सतलज की लंबाई है दोस्तों एक हज़ार पाँच सौ किलोमीटर, यमुना की लंबाई है दोस्तों एक हज़ार तीन सौ पचहत्तर किलोमीटर, घाघरा की लंबाई है एक हज़ार अस्सी किलोमीटर, चंबल की चंबल की लंबाई है नौ सौ पैंसठ किलोमीटर, महानदी की लंबाई है आठ सौ अट्ठाईस किलोमीटर, कावेरी की लंबाई है आठ सौ पाँच किलोमीटर, सोन नदी की लंबाई है दोस्तों सात सौ अस्सी किलोमीटर, कोसी नदी की लंबाई है सात सौ तीस किलोमीटर, ताप्ती नदी की लंबाई है सात सौ चौबीस किलोमीटर, रावी नदी की लंबाई है सात सौ बीस किलोमीटर, तुंगभद्रा नदी की लंबाई है दोस्तों छः सौ चालीस किलोमीटर, व्यास नदी की लंबाई छः सौ पच्चीस किलोमीटर है, रामगंगा की लंबाई है छः सौ दो किलोमीटर, पेन्नार अथवा पिनकिन की लंबाई पाँच सौ सत्तर किलोमीटर और माही नदी की लंबाई पाँच सौ साठ किलोमीटर की है। चलिए भारत के राज्यों के उद्योग देखते हैं। तो पहला राज्य है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के चलिए उद्योग देखते हैं। अरुणाचल प्रदेश की विशाल खनिज संपदा के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे में अरुणाचल प्रदेश खनिज विकास और व्यापार निगम limited M P M D T T C L की स्थापना की गई। आंध्र प्रदेश के उद्योग, चलिए आंध्र प्रदेश के उद्योग देखते हैं। हैदराबाद और विशाखापत्तनम के पास बड़े उद्योगों को उद्योगों में मशीनी औजार, औषधियाँ, भारी बिजली मशीनें, उर्वरक, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, विमानों के कलपुर्जे, सीमेंट और रसायन, कांच और घड़ियाँ आदि का उत्पादन होता है। आंध्र प्रदेश में देश के अच्छे किस्म के क्रिसोलाइट एस्बेस्टस के विशालतम भंडार हैं। ओडिशा के उद्योग चलिए देखते हैं दोस्तों। उद्योग प्रोत्साहन एवं निवेश निगम लिमिटेड, औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड और ओडिशा राज्य इलेक्ट्रॉनिक विकास निगम के ये तीन प्रमुख एजेंसियां राज्य के उद्योगों को आर्थिक सहायता प्रदान करती हैं। इस्पात, एल्युमिनियम, तेल शोधन, उर्वरक आदि विशाल उद्योग लग रहे हैं। राज्य सरकार लघु, ग्रामीण और कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए छूट देकर वित्तीय मदद दे रही है। दो हज़ार चार पाँच वर्ष में तिरासी हज़ार पचहत्तर लघु उद्योग इकाई स्थापित की गई उड़ीसा में।
केरल के उद्योग देखते हैं। केरल में औद्योगिक विकास की अपार संभावनाएं हैं। यहाँ पर पन बिजली, घने वन, दुर्लभ खनिज, परिवहन और अच्छी संचार प्रणाली सभी बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध हैं। यहाँ के परंपरागत उद्योग हैं हथकरघा, काजू, नारियल, जटा तथा हस्तशिल्प हैं। अन्य महत्वपूर्ण उद्योग में रबड़, चाय, चीनी मिट्टी के बर्तन, बिजली तथा इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, टेलीफोन के तार, ट्रांसफार्मर, ईंट और टाइल्स, औषधियाँ और रसायन, सामान्य इंजीनियरी वस्तुएं, प्लाईवुड, रंग रोगन, बीड़ी और सिगार, साबुन, तेल, उर्वरक तथा खादी और ग्रामोद्योग उत्पाद शामिल हैं। गुजरात के उद्योग देखते हैं दोस्तों। गुजरात राज्य के औद्योगिक ढांचे में धीरे धीरे विविधता आती जा रही है। यहाँ रसायन, पेट्रो रसायन, उर्वरक, इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स आदि उद्योगों का विकास रहा है। 2004 के अंत में राज्य में पंजीकृत फैक्ट्रियों की संख्या इक्कीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस है, छत्तीस थी और जिनमें औसतन नौ दशमलव दो सात लाख दैनिक मजदूरों को रोजगार मिला हुआ था। मार्च 2005 तक राज्य में दो दशमलव नौ नौ लाख लघु उद्योग औद्योगिक इकाइयों का पंजीकरण हो चुका था। गोवा के उद्योग देखते हैं दोस्तों। गोवा में मत्स्य उद्योग महत्वपूर्ण है। सरकारी नीतियां व रियायतों ने औद्योगिक क्षेत्र के जरिए गोवा के तीव्र औद्योगिकीकरण को बढ़ावा दिया है। उर्वरक, रसायन, दवा, लोहा, चीनी उद्योग यहाँ के बड़े उद्योग हैं। यहाँ पर मध्यम व लघु उद्योग भी हैं जिनमें पारंपरिक हस्तशिल्प उद्योग भी शामिल है। औद्योगिक उत्पादों का भारत व विदेशों में अच्छा बाजार है। छत्तीसगढ़ के उद्योग चलिए देखते हैं दोस्तों। छत्तीसगढ़ में वन, खनिज, भूजल जैसे प्राकृतिक संसाधनों का असीम भंडार है। पिछले कुछ वर्षों से राज्य में उद्योगों का विस्तार हो रहा है। छत्तीसगढ़ में देश का लगभग पंद्रह प्रतिशत इस्पात तैयार होता है। भिलाई इस्पात संयंत्र, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, South Eastern Coalfields Limited, NTPC जैसे भारत सरकार और S ACC Gujarat Ambuja, Grasil Grasim, L N T, C C I और फ्रांस के ला फार्गे जैसे बड़ी सीमेंट प्लांट तथा तिरपन इस्पात परियोजनाएं क्रियान्वयन के विभिन्न चरणों में हैं। जम्मू और कश्मीर के उद्योग देखते हैं। हस्तशिल्प जम्मू और कश्मीर का परंपरागत उद्योग है। हाथ से बनी वस्तुओं की व्यापक रोजगार क्षमता और विशेषज्ञता को देखते हुए राज्य सरकार हस्तशिल्प का उच्च प्राथमिकता दे रही है। कश्मीर के प्रमुख हस्तशिल्प उद्योग उत्पादों में कागज की लुगदी से बनी वस्तुएं, लकड़ी पर नक्काशी, कालीन, शॉल, काशीदाकारी का सामान आदि शामिल है। हस्तशिल्प उद्योग से काफ़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा अर्जित होती है। हस्तशिल्प उद्योग में तीन दशमलव चालीस लाख कामगार लगे हुए हैं। झारखंड के उद्योग देखते हैं। झारखंड के कुछ बड़े उद्योग हैं। सार्वजनिक क्षेत्र पर बोकारो का स्टील, जमशेदपुर में निजी क्षेत्र का Tata iron and steel company TISCO, अन्य प्रमुख उद्योग Tata engineering and locomotive company, Timken India limited Jamshedpur, Bharat coking limited Dhanbad, आदि हैं। तमिलनाडु के उद्योग देखते हैं। तमिलनाडु राज्य के प्रमुख उद्योग हैं सूती कपड़ा, भारी वाणिज्यिक वाहन, ऑटो कलपुर्जे, रेल के डिब्बे, विद्युत चालित पंप, चमड़ा उद्योग, सीमेंट, चीनी, कागज, ऑटोमोबाइल और माचिस शामिल हैं। तमिलनाडु के औद्योगिक परिदृश्य में सूचना प्रौद्योगिकी और जैव प्रौद्योगिकी जैसे ज्ञान आधारित उद्योगों को विशेष महत्व दिया गया है। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क टाइडल की स्थापना थारामणि चेन्नई में की गई है। चलिए नागालैंड के उद्योग देखते हैं। नागालैंड राज्यों में औद्योगिकीकरण की प्रक्रिया शैशवावस्था में है। दीमापुर में एक लाख ईंटें प्रतिदिन उत्पादित करने की क्षमता वाली नागाला Nagaland mechanised bricks company limited प्रारंभ कर दी गई है। हथकरघा और हस्तशिल्प महत्वपूर्ण कुटीर उद्योग हैं जो अधिकतर सहकारी समितियों द्वारा चलाए जा रहे हैं। पश्चिम बंगाल के उद्योग देखते हैं। पश्चिम बंगाल के पश्चिम बंगाल में वर्ष 2007 में उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार तीन हज़ार छः सौ सतहत्तर दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए की निवेश वाली छियानवे परियोजनाएँ शुरू की गई हैं। इसके अतिरिक्त हल्दिया पेट्रोकेमिकल्स की चौंतीस अधोगामी परियोजनाओं में एक सौ सात दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए का निवेश किया गया है और इस प्रकार कुल निवेश तीन हज़ार आठ सौ सैंतीस दशमलव छः छः करोड़ रुपए का हो गया है। यह अपेक्षित है कि 150 यूनिट की कुल संख्या के साथ चार हज़ार चौदह दशमलव आठ चार करोड़ रुपए का कुल निवेश 2007 के अंत तक राज्य में कार्यान्वित किया जाएगा और कार्यान्वित परियोजनाओं को पूरी जानकारी उपलब्ध होगी। मणिपुर के उद्योग देखते हैं दोस्तों। मणिपुर में कृषि के बाद सबसे अधिक रोजगार देने वाला कुटीर उद्योग हथकरघा उद्योग है। यह उद्योग आय का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, विशेषकर महिला बुनकरों के लिए यह आदर्श है। हथकरघा बुनाई का पारंपरिक कौशल महिलाओं के लिए प्रतिष्ठा का प्रतीक है। यह उनके सामाजिक और आर्थिक जीवन का एक अविभाज्य अविभाज्य अंग है। दिल्ली के उद्योग देखते हैं दोस्तों। दिल्ली न केवल उत्तर भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक केंद्र है, बल्कि यह लघु उद्योगों का भी सबसे बड़ा केंद्र है। इनमें टेलीविज़न, टेप रिकॉर्डर, हल्का इंजीनियरिंग, साज सामान, मशीनें, मोटर गाड़ियों के हिस्से पुर्जे, खेल कूद का सामान, साइकिलें, पीवीसी से बनी वस्तुएँ, जूते चप्पल, कपड़ा, उर्वरक, दवाएँ, हौजरी का सामान, चमड़े की वस्तुएँ, सॉफ्टवेयर आदि विभिन्न वस्तुएँ बनाई जाती हैं। मध्य प्रदेश के उद्योग। मध्य प्रदेश ने इलेक्ट्रॉनिक्स, दूरसंचार, मोटर वाहनों, सूचना प्रौद्योगिकी आदि उच्च तकनीकी उद्योग के क्षेत्र में प्रवेश कर लिया है। दूरसंचार प्रणालियों के लिए यह राज्य ऑप्टिकल फाइबर का उत्पादन कर रहा है। इंदौर के पास पीथमपुर में बड़ी संख्या में मोटर वाहन उद्योग स्थापित हुए हैं। राज्य में सार्वजनिक क्षेत्र के प्रमुख उद्योग हैं। भोपाल में Bharat heavy electricals limited, Hoshangabad में सिक्योरिटी पेपर मिल, देवास में नोट छापने की प्रेस, नेपानगर में अखबारी कागज की मिल और नीमच में नीमच की अल्कलॉइड फैक्ट्री है।
महाराष्ट्र के उद्योग देखते हैं। महाराष्ट्र को पूरे देश का औद्योगिक क्षमता का केंद्र माना जाता है और यह राज्य की राजधानी मुंबई देश के देश की वित्तीय और वाणिज्यिक गतिविधियों का केंद्र है। राज्य की अर्थव्यवस्था में औद्योगिक क्षेत्र का महत्वपूर्ण स्थान है। मिजोरम के उद्योग देखते हैं दोस्तों। संपूर्ण मिजोरम अधिसूचित पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा क्षेत्र है और इसी उद्योग विहीन क्षेत्र के तहत वर्गीकृत किया गया। उन्नीस सौ नवासी में मिजोरम सरकार की औद्योगिक नीति की घोषणा के बाद पिछले दशक में यहाँ कुछ आधुनिक लघु उद्योगों की स्थापना हुई है। मिजोरम ने उद्योगों का और तेजी से विकास करने के लिए वर्ष 2000 में नई औद्योगिक नीति की घोषणा की थी। इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स तथा सूचना प्रौद्योगिकी, बांस तथा इमारती लकड़ी पर आधारित उत्पाद, खाद्य तथा फलों का प्रसंस्करण, वस्त्र, हथकरघा तथा हस्तशिल्प जैसे लघु और कुटूर कुटीर उद्योग शामिल हैं। मेघालय के उद्योग देखते हैं। मेघालय राज्य की वित्तीय एवं औद्योगिक विकास संस्था का नाम मेघालय औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड है, जो उद्योग के लिए स्थानीय उद्यमियों को वित्तीय सहायता देती है। राजस्थान के उद्योग है दोस्तों। राजस्थान सांस्कृतिक रूप से समृद्ध होने के कारण साथ साथ खनिजों के मामले में भी समृद्ध रहा है। अब वह देश के औद्योगिक परिदृश्य में भी तेजी से उभर रहा है। राज्य के प्रमुख केंद्रीय प्रतिष्ठानों में देवरी, उदयपुर में जस्ता गलाने का संयंत्र, खेतड़ी झुंझुनू में तांबा परियोजना और कोटा में सूक्ष्म उपकरणों का कारखाना शामिल है। मार्च 2006 तक राज्य में लघु उद्योगों की दो हज़ार सॉरी दो लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ इकाइयाँ थीं, जिनमें चार हज़ार तीन सौ छत्तीस दशमलव सात जीरो करोड़ रुपए की पूंजी लगी थी। लगभग दस दशमलव पाँच पाँच लाख लोगों को रोजगार मिला हुआ था। सिक्किम के उद्योग देखते हैं दोस्तों। सिक्किम औद्योगिक रूप से पिछड़ा राज्य घोषित किया गया है, किंतु कई सदियों पहले यहाँ दस्तकारी पर आधारित परंपरागत सिक्किम कुटीर उद्योग है। लेपचा लोग बांस के सामान, लकड़ी के सामान, धागा बुनाई और गलीचे की बुनाई परंपरागत तरीकों से बहुत ही कुशलता से करते हैं। भूटिया जाति के लोगों को गलीचा और कंबल बुनाई की प्राचीन तिब्बती पद्धति में महारत हासिल है और नेपाली लोग धातु, चांदी और लकड़ी के सामान की कारीगरी में बहुत ही निपुण होते हैं। हरियाणा के उद्योग। हरियाणा का औद्योगिक क्षेत्र बहुत ही विस्तृत और विशाल है। राज्य में एक हज़ार तीन सौ तैंतालीस बड़ी और अस्सी हज़ार लघु उद्योग इकाइयाँ कार्यरत हैं। हरियाणा में बहुत सी वस्तुओं का उत्पादन होता है। Car, tractor, motorcycle, cycle, refrigerator, वैज्ञानिक उपकरण आदि अनेक प्रकार के उत्पादकों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य हरियाणा है। विश्व बाजार में बासमती चावल का सबसे बड़ा निर्यातक हरियाणा है। पंचरंगा आचार के अतिरिक्त पानीपत में हथकरघे से बनी वस्तुएं और कालीन विश्व भर में प्रसिद्ध हैं और इनका निर्यात बड़े स्तर पर किया जाता है। उत्तर प्रदेश के उद्योग है दोस्तों। उत्तर प्रदेश राज्य में काफ़ी समय से मौजूद वस्त्र उद्योग व चीनी प्रसंस्करण उद्योग में राज्य के कुल मिल कर्मियों का लगभग एक तिहाई हिस्सा लगा है। राज्य की अधिकांश मिलें पुरानी व अक्षम हैं। अन्य संसाधन आधारित उद्योगों में वनस्पति तेल, जूट व सीमेंट उद्योग शामिल हैं। केंद्र सरकार ने यहाँ पर भारी उपकरण, मशीनें, इस्पात, वायु टेलीफोन, वायुयान, टेलीफोन, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और उर्वरकों के उत्पादन वाली बहुत बड़े कारखाने स्थापित किए हैं।
त्रिपुरा के उद्योग है दोस्तों। त्रिपुरा में मुख्यतः छोटे पैमाने पर निर्माण कार्य होता है, जिसमें बुनाई, बढ़ईगिरी, टोकरी व मिट्टी के बर्तन जैसे कई कुटीर उद्योग शामिल हैं। छोटे पैमाने के उद्योगों के विकास को बढ़ाने में राज्य सरकार सक्रिय है। बांस व बेंत हस्तशिल्प में कक्ष विभाजक, फर्नीचर, भित्ति पट्टिका, टेबल मैट और फर्श पर बिछाने वाली चटाइयाँ शामिल हैं, जिन्हें स्थानीय स्तर पर बनाया जाता है। औद्योगिक इकाइयाँ चाय, चीनी, डिब्बा बंद फल, कृषि औजार, ईंट और जूते चप्पल बनाती हैं। पंजाब के उद्योग हैं दोस्तों। पंजाब में विभिन्न लघु व मध्यम आकार के उद्योग हैं। भारत के प्रमुख राज्यों में से पंजाब में प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। यहाँ सूती, ऊनी, रेशमी वस्त्र उद्योग, खाद्य उत्पाद, धातु उत्पादन, परिवहन उपकरण व पुर्जे, धातु व मिश्र धातु उद्योगों में से सबसे ज़्यादा श्रमिक कार्यरत हैं। चलिए विभिन्न राज्यों के प्रमुख लोक नृत्य देखते हैं। उत्तर भारत से है दोस्तों जम्मू और कश्मीर। जम्मू और कश्मीर से दोस्तों मंदास, मंदजास, राउफ और हिकात हैं जम्मू और कश्मीर के लोक नृत्य। और पंजाब के हैं दोस्तों भांगड़ा और गिद्दा। भांगड़ा और गिद्दा पंजाब के लोक नृत्य हैं। उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य कजरी, चाचरी, जांगर, जैता, झूला, झोरा, झो, ढोला, नौटंकी, रासलीला और सांग है। राजस्थान, हरियाणा के दोस्तों हैं लोक नृत्य कामाड़, कामाड़, कालबेलिया, गढ़ गौर, गीदड़, गोपिका लीला, घापाल, घूमर, चंग, चरी, जिंदांद, डंडिया डंडिया कृष्ण नृत्य, तेरा ताली, पनिहारी, बगरिया और शंकरिया हैं। दक्षिण भारत से देखते हैं आंध्र प्रदेश पहले। कुंबी आंध्र प्रदेश का है लोक नृत्य कुंबी, घंटा मर्दाला, बतक्रम्मा, माधुरी मर्दाला और सिद्धि। तमिलनाडु के हैं कड़ागम, कावड़ी, कोलाट्टम और पिन्न कोलाट्टम हैं। केरल के हैं तिरु तिरुवातिरकली और कथकली। नेक्स्ट है दोस्तों पूर्वी भारत, बिहार से देखते हैं। बिहार के लोक नृत्य हैं कर्मा, घुमकड़िया, कीर्तनिया, चेकवा, छऊ, जटजन, जटनी, जदुर, जात राजाया जी का, डांगा, पंवरिया, बरबो, बारवाहन, बैमा, माधा, माधी, मुजरी, मूका, विदायत, विदेशिया, सोहराई आदि दोस्तों लोक नृत्य बिहार के हैं। पश्चिम बंगाल के लोक नृत्य दोस्तों काठी, कीर्तन, गंभीरा, जात्रा, ढाली, बाउल, मरसिया और रामवेश हैं। ओडिशा के दोस्तों हैं गरुड़ वाहन, घूमरा, चंगुनाट, जदुरी मादा, मुदारी, पैका, संचार और सवारी है। पश्चिम भारत से दोस्तों गुजरात का देखते हैं गरबा, झकोलिया, टिप्पणी, डंडिया रास, दीपक नृत्य, पड़िहारी नृत्य, बभई, भबई और रासलीला और लासिया गुजरात के लोक नृत्य हैं। महाराष्ट्र के लोक नृत्य कोली, गफा, गौरीचा, तमाशा, दहीकला, पोबाड़ा, बोहदा, मौनी, ललिता, लावड़ी और लेजम हैं महाराष्ट्र के लोक नृत्य।
गोवा के लोक नृत्य है दोस्तों खोल, झाकोर, झागोर और दखनी। मध्य भारत से देखते हैं, मध्य प्रदेश से गोनियो, गोंडो, चैत, छेरिया, टपाली, डांगरा, दिवरारी, नरबानी, पाली, बिलमा, भगो भगोरिया, मांदरी, रीना, सीगमड़िया, सुआ, हुलको और हेमदत्रा मध्य प्रदेश के दोस्तों लोक नृत्य है। अरुणाचल पूर्वोत्तर भारत से दोस्तों देखते हैं अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश से है दोस्तों मुखौटा नृत्य और युद्ध नृत्य। असम से है दोस्तों लोक नृत्य अंकिया नाट, काली गोपाल, झुमुरा, तबल चौ चौगम्बी, नट पूजा, बिछुआ, बिहू नृत्य, बुरुरुम बुगुरुम्बा, बोई साजू, महाराज, महारास और होबा होबजा नाई असम के लोक नृत्य हैं। नागालैंड के लोक नृत्य कुमान कुमी नागा, खैवा, चोंग और नूरालिम है। मेघालय के लोक नृत्य बांग्ला है। मणिपुर का लोक नृत्य तलम, थांगटा, नटरास, पुंगुल चोलोन, बसंत रास और राखाल हैं। मिजोरम के लोक नृत्य दोस्तों चेरोकान और पाखुपिला हैं। द्वीप के दोस्तों लक्षद्वीप का लोक नृत्य परि परिचा काली है। चलिए भारत के राष्ट्रीय प्रतीक प्रतीक एवं प्रतीक से क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला है राष्ट्रीय ध्वज। भारत के राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा कहा जाता है। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संविधान सभा ने तिरंगे झंडे को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अंगीकृत किया। संविधान सभा द्वारा 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज प्रस्तुत किया गया। श्रीमती सरोजिनी नायडू की अनुपस्थिति में हंसा मेहता ने राष्ट्रीय झंडा संविधान सभा को भेंट किया था। वर्तमान राष्ट्र वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का प्रथम डिजाइन यूरोप में सक्रिय भारतीय क्रांतिकारी मैडम भीकाजी कामा ने तैयार किया। श्यामलाल ने झंडा गीत की रचना की। हमारे राष्ट्रीय तिरंगे का इतिहास उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी से आरंभ होता है, जब 3 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू ने इसे फहराया था। नेहरू द्वारा रावी तट पर फहराए गए झंडे एवं वर्तमान झंडे में सिर्फ अंतर इतना है कि झंडे के बीच में चरखे की जगह अशोक चक्र आ गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को देश की स्वतंत्रता के अवसर पर अधिकृत रूप से इसे फहराया गया एवं इसे 21 तोपों की सलामी दी गई। ध्वज का प्रयोग एवं प्रदर्शन ध्वज संहिता द्वारा नियमित होता है। राष्ट्रीय ध्वज का आकार आयताकार है, जिसकी लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। राष्ट्रीय ध्वज के केंद्र में सफ़ेद पट्टी के भीतर 24 तीलियां वाला अशोक चक्र अंकित है। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग हैं, केसरिया सबसे ऊपर, श्वेत मध्य श्वेत मध्य में है और हरा सबसे नीचे है। केसरिया रंग आत्मनियंत्रण एवं शक्ति का प्रतीक है और श्वेत रंग दोस्तों शांति और सत्य का प्रतीक है। हरा रंग समृद्धि और हरियाली का प्रतीक है। चक्र धर्म, गतिशीलता एवं प्रगति का प्रतीक है। और राष्ट्रध्वज के अंदर अंकित धर्म चक्र की 24 तीलियां दिन के 24 घंटे को दर्शाती हैं। ध्वज संहिता के अनुसार झंडारोहण करने वाले व्यक्ति को राष्ट्रध्वज से तीन कदम की दूरी पर खड़ा होना चाहिए।
राष्ट्रीय शोक के समय राष्ट्रीय ध्वज को आधा झुका दिया जाता है। संपूर्ण देश में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री की मृत्यु होने पर राष्ट्रध्वज झुका दिया जाता है। राष्ट्रध्वज राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री की मृत्यु पर बारह दिनों तक झुका रहता है तथा आकाशवाणी और दूरदर्शन के शुभ गुणों का प्रसारण प्रसारण किया जाता है। राष्ट्रध्वज सात दिनों तक जब झुकाया जाता है जब पूर्व राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति अथवा प्रधानमंत्री का निधन हो जाता है तब। राष्ट्रीय ध्वज उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा लोकसभा अध्यक्ष के निधन पर दिल्ली में झुका झुका दिया जाता है। दिल्ली एवं संबंधित राज्य की राजधानी में केंद्रीय मंत्री की मृत्यु पर राष्ट्रीय ध्वज झुका दिया जाता है। संबंधित राज्यों में मुख्यमंत्री के राज्यपाल की मृत्यु होने पर राष्ट्रीय ध्वज झुकाया जाता है। भारतीय संसद, राष्ट्रपति भवन तथा सर्वोच्च न्यायालय आदि के स्मारकों के ऊपर स्थायी रूप से वर्ष भर राष्ट्रीय ध्वज फहराने की व्यवस्था की गई है। राष्ट्रीय चिन्ह देखते हैं दोस्तों। वाराणसी के समीप सारनाथ में स्थित अशोक के सिंह सिंह स्तंभ के शीर्ष पर मौजूद आकृति भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। भारत सरकार द्वारा इसे 26 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया गया था। मूल आकृति इस प्रकार है कि चार सिंह एक दूसरे की ओर पीठ करके खड़े हैं। चार सिंह कुछ इस प्रकार बैठे हैं कि उनमें से तीन ही एक तरफ से देखने पर दिखते हैं। सिंहों के नीचे घंटे के आकार वाले पदम पर अंकित चिन्ह एक एक चित्र वल्लरी में एक हाथी, एक दौड़ते हुए घोड़े, एक सांड और एक सिंह की उभरी हुई आकृति अंकित है। चित्र वल्लरी की मध्य चर्म मध्य धर्म चक्र अंकित है। संपूर्ण सिंह स्तंभ एक ही पत्थर को काटकर बनाया गया है। नीचे फलक में देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते उत्कीर्ण है। सत्यमेव जयते को भारत का राष्ट्रीय वाक्य घोषित किया गया है। इसका अर्थ होता है सत्य ही हमेशा विजयी होगी। सत्यमेव जयते मुंड को उपसर्ग से लिया गया है। राष्ट्रगान देखते हैं दोस्तों। राष्ट्रगान के रूप में जन गण मन को स्वीकृत किया गया है। रविन्द्रनाथ टैगोर ने 1911 ईस्वी में इस गीत की रचना की थी। कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को इसे गाया गया था। तत्वबोधिनी नामक पत्रिका में जनवरी 1912 ईस्वी में यह गीत भारत भाग्य विधाता शीर्षक के तहत प्रकाशित हुआ। उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया शीर्षक के तहत रविन्द्रनाथ टैगोर ने इस गीत का अंग्रेजी रूपांतरण किया। जनगण मन संविधान सभा ने राष्ट्रगान के रूप में 24 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया। इसे इस गाने में प्रथम पंक्ति बावन सेकंड एवं दूसरी पंक्ति 20 सेकंड लगते हैं। राष्ट्रीय गीत से क्वेश्चन देखते हैं। भारत में राष्ट्रीय गीत का दर्जा वंदे मातरम को मिला हुआ है। इस गीत की रचना अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में बंकिम चंद्र चटर्जी चट्टोपाध्याय ने की। इस गीत की रचना बंकिम चंद्र के प्रसिद्ध पुस्तक आनंद मठ में की गई है। अठारह सौ छियानवे ईस्वी के कांग्रेस के राष्ट्रीय अधिवेशन में इसे पहली बार गाया गया। इस गीत के कुल पांच पदों में प्रथम को पद को राष्ट्रीय गीत के रूप में अंगीकृत किया गया है।
राष्ट्रीय गीत को गाने में एक मिनट पाँच सेकंड का समय लगता है। इस गीत को सर्वप्रथम कर, स्थापित करने का श्रेय यदुनाथ भट्टाचार्य को प्राप्त है। भारत राष्ट्रीय गीत को बैंड पर बजाने की धुन मास्टर कृष्ण राव द्वारा उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में तैयार की गई। मास्टर कृष्ण राव के निर्देशन में मास्टर गणपति सिंह ने इसे पहली बार बजाया। वर्तमान में यह गीत राग सारंग में स्वरबद्ध धुन में गाया जाता है, परंतु इस धुन को पन्ना लाल घोष ने तैयार किया है। वर्तमान में दूरदर्शन एवं आकाशवाणी अपनी दै, अपने दैनिक कार्यक्रम का आरंभ राष्ट्रगीत से ही करते हैं। राष्ट्रीय पंचांग देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय पंचांग शक संवत पर आधारित है। ग्रेगोरियन कैलेंडर का आधार भी शक संवत ही है। अठहत्तर ईस्वी में भी अठहत्तर ईस्वी में आरंभ हुए शक संवत का पहला महीना चैत्र है एवं सामान्यतः वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का होता है। भारत सरकार द्वारा इसे 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक एक नज़र में देखते हैं। राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, राष्ट्रगान है दोस्तों जनगणमन और राज्य चिन्ह है अशोक चक्र, राष्ट्रीय कैलेंडर है शक संवत, राष्ट्रभाषा है हिंदी, राष्ट्रीय लिपि देवनागरी है, राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त, राष्ट्रीय गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी, राष्ट्रीय पुष्प है कमल, राष्ट्रीय पक्षी मोर है, राष्ट्रीय योजना पंचवर्षीय योजना है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है, राष्ट्रीय फल आम है, राष्ट्रीय खेल हॉकी, राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते, राष्ट्रीय पशु बाघ है, राष्ट्रीय मुद्रा रुपया, राष्ट्रीय वृक्ष अशोक, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, राष्ट्र धर्म धर्मनिरपेक्षता है। राष्ट्रीय पक्षी भारतीय मोर पावो क्रिस्तुस क्रिस्तातुस भारतीय पावो क्रिस्तातुस भारत में भारत का राष्ट्रीय पक्षी एक रंगीन हंस के आकार का पक्षी, पंखे आकृति की पंखों की कलगी, आंख के नीचे सफ़ेद धब्बा और लंबी पतली गर्दन। इस प्रजाति का नर मादा से अधिक रंगीन होता है, जिसका चमकीला नीला सीना और गर्दन होती है। अति मनमोहक कान से हरा 200 लंबे पंखों का गुच्छा होता है। मादा भूरे रंग की होती है, नर में नर से थोड़ा और इसमें पंखों का गुच्छा नहीं होता। नर का दरबारी नाच, पंखों का घुमाना और पंखों का संवारना सुंदर दृश्य होता है। राष्ट्रीय पुष्प कमल, कमल दोस्तों साइंटिफिक नेम नीलम्बो नूसीपेरा गेटन है। भारत का राष्ट्रीय फूल है। यह पवित्र पुष्प है और इसका प्राचीन भारत की कला और कथाओं में विशेष स्थान है और यह अति प्राचीन काल से भारतीय संस्कृति का मांगलिक प्रतीक रहा है। भारत पेड़ पौधों से हरा भरा है। वर्तमान में उपलब्ध डेटा वनस्पति विविधता में इसका विश्व में दसवां और एशिया में चौथा स्थान है। अब तक सत्तर प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र क्षेत्रों का सर्वेक्षण किया गया। उसमें से भारत के वनस्पति सर्वेक्षण द्वारा सैंतालीस हजार वनस्पति की प्रजातियों का वर्णन किया गया है। राष्ट्रीय पेड़ बरगद, भारतीय बरगद का पेड़ फाइकस बेंगालिसिस, जिसकी शाखाएं और जड़ें एक बड़े हिस्से में एक नए पेड़ के समान लगने लगती हैं। जड़ों से अधिक तने और शाखाएं बनती हैं। इस विशेषता वाले इस विशेषता और लंबे जीवन के कारण इस पेड़ को अनश्वर माना जाता है और यह भारत के इतिहास, लोक कथाओं का एक अविभाज्य अंग है। आज भी बरगद के पेड़ के ग्रामीण जीवन का केंद्र बिंदु माना जाता है और गांव की परिषद इसी पेड़ की छाया में बैठक करती है। राष्ट्रगान। भारत का राष्ट्रगान अनेक अवसरों में बजाया जा बजाया गया जाता है। राष्ट्रगान के सही संस्करण के बारे में समय समय पर अनुदेश जारी किए गए हैं। इनमें वे अवसर जिन पर इसे बजाया या गाया जाना चाहिए और इन अवसरों पर उचित गौरव का पालन करने के लिए राष्ट्रगान को सम्मान देने की आवश्यकता के बारे में बताया जाता है। स्वर्गीय कवि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा जनगण मन के मान से प्रख्यात शब्दों और संगीत की रचना भारत का राष्ट्रगान है। राष्ट्रगान की कुल अवधि लगभग बावन सेकंड है। राष्ट्र नदी है राष्ट्रीय नदी भारत गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है जो पर्वतों, घाटियों और मैदानों में पच्चीस दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय करती है। यह हिमालय के गंगोत्री ग्लेशियर में भागीरथी नदी के नाम से बर्फ़ के पहाड़ों के बीच जन्म लेती है। इसमें आगे चलकर अन्य नदियां जुड़ती हैं जैसे अलकनंदा, यमुना, सोन, गोमती, कोसी, घाघरा। गंगा नदी का बेसिन विश्व के सबसे अधिक उपजाऊ क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। यहाँ सबसे अधिक घनी आबादी निवास करती है और यह लगभग 10 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हिस्सा है। नदी पर दो बांध बनाए गए हैं, एक हरिद्वार में और दूसरा फरक्का में। गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन एक संकटापन्न जंतु है जो विशिष्ट रूप से इसी नदी में वास करती है। गंगा नदी को हिंदू समुदाय में पृथ्वी की सबसे अधिक पवित्र नदी माना जाता है। मुख्य धार्मिक आयोजन इसी नदी के किनारे स्थित शहरों में किए जाते हैं जैसे कि वाराणसी, हरिद्वार और इलाहाबाद। गंगा नदी बांग्लादेश के सुंदरवन द्वीप में गंगा डेल्टा का आकार व्यापक हो जाती है और इसके बाद बंगाल की खाड़ी में मिलकर इसकी यात्रा पूरी होती है। राष्ट्रीय जलीय जीव हैं। मीठे पानी की डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। यह स्तनधारी जंतु पवित्र गंगा की शुद्धता को भी प्रकट करता है क्योंकि यह केवल शुद्ध और मीठे पानी में ही जीवित रह सकता है। प्लेटेनिस्टा गैंगेटिका नामक यह मछली लंबे नोकदार मुंह वाली होती है और इसके ऊपरी और निचले जबड़ों में दांत भी दिखाई देते हैं। इनकी आंखें लेंस रहित होती हैं और इसलिए यह केवल प्रकाश की दिशा का पता लगाने में के साधन के रूप में कार्य करती हैं। डॉल्फिन मछलियां सबस्ट्रेट की दिशा में एक पख के साथ तैरती हैं और श्रिम्प तथा छोटी मछलियों को निगलने के लिए गहराई में जाती हैं। डॉल्फिन मछलियों का शरीर मोटा मोटी त्वचा और हल्के भूरे स्लेटी त्वचा शल्कों से ढका होता है और कभी कभार इसमें गुलाबी रंग की आभा दिखाई देती है। इसके पख बड़े और पृष्ठ दिशा का पख तिकोना और कम विकसित होता है। इस स्तनधारी जंतु का माथा होता है जो सीधा खड़ा होता है और इसकी आंखें छोटी छोटी होती हैं। नदी में रहने वाली डॉल्फिन मछलियां एकल रचनाएं हैं और मादा मछली नर मछली से बड़ी होती हैं। इन्हें स्थानीय तौर पर सुसु कहा जाता है क्योंकि यह सांस लेते समय ऐसी ही आवाज़ निकालती हैं। इसी प्र, इस प्रजाति को भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश की गंगा, मेघना और ब्रह्मपुत्र नदियों में, बांग्लादेश की कर्णफुली नदी में देखा जा सकता है। नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन भारत की एक महत्वपूर्ण संकटापन्न प्रजाति है और इसलिए इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में शामिल किया गया है। इस प्रजाति की संख्या में गिरावट के मुख्य कारण अवैध शिकार, नदी के घटते प्रवाह, भारी तलछट, बेराज के निर्माण के कारण इनके अधिवास में गिरावट और इस प्रजाति के लिए प्रवास में बाधा पैदा करते हैं। राजकीय प्रतीक भारत का राज राजकीय प्रतीक दोस्तों सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ की अनुकृति है, जो सारनाथ के संग्रहालय में सुरक्षित है। मूल स्तंभ में शीर्ष पर चार सिंह हैं जो एक जो एक दूसरे की ओर पीठ किए हुए हैं। इसके नीचे घंटे के आकार के पदम के ऊपर एक चित्रवल्लरी में एक हाथी, चौकड़ी भरता हुआ एक घोड़ा, एक सांड तथा एक सिंह की उभरी हुई मूर्तियां हैं। इसके बीच बीच में चक्र बने हुए हैं। एक ही पत्थर को काट कर बनाए गए इस सिंह स्तंभ के ऊपर धर्म चक्र रखा हुआ है। भारत सरकार की यह चिन्ह 26 जनवरी 1950 को अपनाया। इसमें केवल तीन सिंह दिखाई पड़ते हैं, चौथा दिखाई नहीं देता। पट्टी के मध्य में उभरी हुई नक्काशी में चक्र है, जिसे दाईं ओर एक सांड और बाईं ओर एक घोड़ा, दाएं तथा बाएं छोरों पर अन्य चक्रों के किनारे है। आधार का पद्म पदम छोड़ दिया गया है। फलक के नीचे मुंडकोपनिषद का सूत्र सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में अंकित है, जिसका अर्थ है सत्य ही विजय होता है। राष्ट्रीय पंचांग राष्ट्रीय कैलेंडर शक संवत पर आधारित है। चैत्र इसका पहला माह इसका माह होता है और ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ साथ 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन में सामान्यतः तीन सौ पैंसठ दिन निम्नलिखित सरकारी परियोजनाओं के लिए अपनाया गया। पहला भारत का राज्यपथ, दूसरा आकाशवाणी द्वारा समाचार प्रसारण और तीसरा भारत सरकार द्वारा जारी कैलेंडर और चौथा लोक लोक सदस्यों को संबोधित सरकारी सूचनाएं हैं। राष्ट्रीय कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर की तिथियों के स्थायी रूप से मिलती जुलती हैं। सामान्यतः एक चैत्र 22 मार्च का होता है और लीप वर्ष में 21 मार्च को। राष्ट्रीय पशु राजसी बाघ, तेंदुआ, टाइग्रिस धारीदार जानवर है। इसकी मोटी पोली पीली लोम चर्म का कोट होता है जिस पर गहरी धारीदार पट्टियां होती हैं। लावण्यता, ताकत, फुर्तीलापन और अपार शक्ति के कारण बाघ को भारत के राष्ट्रीय जानवर के रूप में गौरवान्वित किया गया है। ज्ञात आठ किस्मों की प्रजाति में से शाही बंगाल टाइगर उत्तर पूर्वी क्षेत्रों को छोड़कर भारत छोड़कर देश भर में पाया जाता है और पड़ोसी देशों में भी पाया जाता है, जैसे नेपाल, भूटान और बांग्लादेश में। भारत में बाघों की घटती जनसंख्या की जांच करने के लिए अप्रैल 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर बाघ परियोजना शुरू की गई। अब तक इस परियोजना के अधीन 27 बाघ आरक्षित क्षेत्रों की स्थापना की गई है, जिनमें सत्ताईस हज़ार सात सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र शामिल है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम गीत बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा संस्कृत में रचना रचा गया है। यह स्वतंत्रता ही लड़ाई में लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत था। इसका स्थान जन गण मन के बराबर है। इसे पहली बार अठारह सौ छियानबे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र में गाया गया था। राष्ट्रीय फल एक गूदेदार फल जिसे पका कर खाया जाता है या कच्चा होने पर इसे अचार आदि में इस्तेमाल किया जाता है। यह मैग्नीफेरा इंडिका का फल अर्थात आम, जो उष्णकटिबंधीय हिस्से का सबसे अधिक महत्वपूर्ण और व्यापक रूप में उगाया जाने वाला फल है। इसका रसदार फल विटामिन ए, सी तथा डी का एक समृद्ध स्रोत है। भारत में विभिन्न आकार, मापों और रंगों के आमों की सौ से अधिक किस्में पाई जाती हैं। आम को अनंत समय से भारत में उगाया जाता है और कवि कालिदास ने इसकी प्रशंसा में गीत लिखे हैं। अलेक्जेंडर ने इसका स्वाद चखा है।
साथ ही चीनी धर्मयात्री वेन सॉन्ग ने भी इसका स्वाद चखा है। मुगल बादशाह अकबर ने बिहार के दरभंगा में एक लाख से अधिक आम के पौधे रोपे थे, जिसे अब लाखी बाग के नाम से जाना जाता है। राष्ट्रीय खेल, जब हॉकी के खेल की बात आती है तो भारत ने हमेशा विजय पाई है। हमारे देश के पास आठ ओलंपिक स्वर्ण पदक का उत्कृष्ट रिकॉर्ड है। भारतीय हॉकी का स्वर्णिम युग उन्नीस सौ अट्ठाईस से छप्पन तक था, जब भारतीय हॉकी दल ने लगातार छः ओलंपिक स्वर्ण पदक प्राप्त किए। भारतीय हॉकी दल उन्नीस सौ पचहत्तर में विश्व कप जीतने के अलावा दो अन्य पदक रजत और कांस्य भी जीते। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने उन्नीस सौ सत्ताईस में वैश्विक संबद्धता अर्जित की और अंतर्राष्ट्रीय हॉकी चंद्र की सदस्यता प्राप्त की। मुद्रा चिन्ह, भारतीय रुपये की प्रतीक चिन्ह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आदान प्रदान तथा आर्थिक संबलता को परिरक्षित कर रहा है। रुपए का चिन्ह भारत के भारत के लोकाचार का भी एक रूपक है। रुपये का यह नया प्रतीक देवनागरी लिपि के रा और रोमन लिपि के आर अक्षर को मिलाकर बना है, जिसमें एक क्षैतिज रेखा भी हुई है, बनी हुई है। यह रेखा हमारे राष्ट्रध्वज तथा बराबर के चिन्ह को प्रतिबंधित करती है। भारत सरकार ने 15 जुलाई 2010 को इस चिन्ह को स्वीकार कर लिया है। यह चिन्ह भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मुंबई के post graduate design Shri D Uday Kumar ने बनाया है। इस चिन्ह को वित्त मंत्रालय द्वारा आयोजित एक खुली प्रतियोगिता में प्राप्त हजारों डिजाइनों में चुना गया है। इस प्रतियोगिता में भारतीय नागरिकों से रुपए के नए चिन्ह के डिजाइन आमंत्रित किए गए थे। इस चिन्ह को डिजिटल तकनीक और कंप्यूटर प्रोग्राम में स्थापित करने की प्रक्रिया चल रही है और हो भी गई है। चलिए दोस्तों, भारत के विश्व धरोहर स्थलों की सूचियां देखते हैं। यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत घोषित किए गए भारतीय सांस्कृतिक और प्राकृतिक स्थलों की सूची चलिए देखते हैं। पहला है आगरा का किला उत्तर प्रदेश उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र की उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र की उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। ताजमहल उत्तर प्रदेश को उन्नीस सौ तिरासी में घोषित किया गया और कोणार्क मंदिर उड़ीसा उन्नीस सौ चौरासी में घोषित किया गया। रांची के बौद्ध स्तूप मध्य प्रदेश उन्नीस सौ नवासी में घोषित किया गया। चंपानेर पावागढ़ का पुरातत्व पार्क गुजरात इसको शामिल किया गया था 2004 में। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस महाराष्ट्र 2004 में विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया। गोवा के पुराने चर्च गोवा को उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया विश्व विरासत की सूची में। एलिफेंटा की गुफाएं महाराष्ट्र को उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया विश्व विरासत की सूची में। फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश को उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया विश्व विरासत की सूची में। चोल मंदिर तमिलनाडु उन्नीस सौ सत्तासी और 2000 में किया गया विश्व विरासत की सूची में शामिल। हम्पी के स्मारक कर्नाटक उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया। महाबलीपुरम के स्मारक तमिलनाडु को उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया। पड्डकल के स्मारक कर्नाटक इसको शामिल किया गया उन्नीस सौ सत्तासी में। हुमायूं का मकबरा दिल्ली इसको शामिल किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य असम इसको किया गया उन्नीस सौ पचासी में शामिल।
केवल देव राष्ट्रीय अभ्यारण्य राजस्थान, इसको शामिल किया गया उन्नीस सौ पचासी में। खजुराहो के मंदिर एवं स्मारक मध्य प्रदेश, इसको उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया। महाबोधि मंदिर बोधगया बिहार दो हज़ार दो में शामिल किया गया। मानस राष्ट्रीय अभ्यारण्य असम, इसको उन्नीस सौ पचासी में शामिल किया गया। नंदा देवी राष्ट्रीय अभ्यारण्य उन्नीस सौ अट्ठानबे एवं फूलों की घाटी दो हज़ार पाँच में शामिल किया गया और जो कि उत्तराखंड में है। कुतुब मीनार दिल्ली, इसको उन्नीस सौ तिरानबे में विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया। भीमबेटका मध्य प्रदेश दो हज़ार तीन में शामिल किया गया विश्व विरासत की सूची में। लाल किला दिल्ली दो हज़ार सात में सूची में शामिल किया गया। सुंदरवन राष्ट्रीय अभ्यारण्य पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ सत्तासी में शामिल किया गया। जंतर मंतर जयपुर राजस्थान दो हज़ार दस में शामिल किया गया विश्व विरासत सूची में। आमेर का किला राजस्थान दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया। गागरौन किला झालावाड़ राजस्थान दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया। चित्तौड़गढ़ किला राजस्थान दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया। कुंभलगढ़ किला राजस्थान दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया। रणथंभौर दुर्ग राजस्थान दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया विश्व विरासत सूची में। जैसलमेर किला राजस्थान दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया। पश्चिम घाट कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु दो हज़ार बारह में शामिल किया गया विश्व विरासत सूची में। भारतीय पर्वतीय रेल दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ निन्यानबे में शामिल किया गया। भारतीय पर्वतीय रेल नीलगिरी तमिलनाडु दो हज़ार पाँच में सूची में शामिल किया गया। भारतीय पर्वतीय रेल कालका शिमला हिमाचल प्रदेश दो हज़ार आठ में विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया। रानी की वाव पाटन गुफा गुजरात दो हज़ार चौदह में इसको शामिल किया गया। ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान कुल्लू हिमाचल प्रदेश शामिल किया गया इसको। और चंडीगढ़ कैपिटल कैपिटल कॉम्प्लेक्स दो हज़ार सोलह में शामिल किया गया विश्व विरासत की सूची में। चलिए दोस्तों, भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र और उनके वादक देखते हैं। सितार, सितार से संबंधित हैं दोस्तों पंडित रविशंकर, उमाशंकर मिश्र, बुद्धादित्य मुखर्जी, विलायत खां, शाहिद परवेज और वंदे सहन वंदे सन संबंधित हैं सितार से। ये सारे सितार वादक हैं। सरोद, सरोद वादक हैं दोस्तों अमजद अली खां, अलाउद्दीन खां, अली अकबर खां, विश्वजीत राय चौधरी, मुकेश शर्मा, बुद्ध देवदास गुप्ता हैं सरोद वादक। संतूर, संतूर वादक हैं शिव कुमार शर्मा और भजन सोपारी संतूर वादक हैं। शहनाई, शहनाई के वादक हैं बिस्मिल्लाह खां, अली अहमद, हुसैन खां और दयाशंकर जगन्नाथ हैं शहनाई वादक। बांसुरी वादक हैं दोस्तों हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष, राजेंद्र कुलकर्णी व वी कुंजमणि हैं। तबला के वादक हैं जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां, गुदई महाराज, किशन महाराज, लतीफ़ खां और सुखविंदर सिंह हैं तबला के वादक। वायलिन के वादक हैं T N Krishnan, doctor N Rajam और एल सुब्रमण्यम वायलिन के वादक हैं। पखावज, पखावज के वादक हैं गोपाल दास, ठाकुर लक्ष्मण सिंह, छत्रपति सिंह और रहमान खां, रहमान खां पखावज के वादक हैं। रुद्र बीड़ा के वादक उस्ताद सादिक अली खां हैं और असद अली खां हैं रुद्र बीड़ा के वादक। वीणा के वादक हैं एस बालचंद्रन, कृष्ण भागवतार और बदरुद्दीन डागर वीणा के वादक हैं। मृदंग, मृदंग के वादक वादक हैं दोस्तों ठाकुर भीकम सिंह, जगदीश सिंह और पालधर रघु हैं मृदंग के वादक।
चलिए भारत के प्रमुख शोध संस्थान से क्वेश्चंस देखते हैं। शोध संस्थान और उसके स्थान देखते हैं। भारतीय पेट्रोलियम अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग देहरादून में है और केंद्रीय जल एवं विद्युत अनुसंधान केंद्र खड़कवासला में है। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग कोलकाता में है। भारतीय लौह अनुसंधान संस्थान रांची में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। भारतीय इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जलाहली में है और केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान धनबाद में है। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र बेंगलुरु में है। भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान कोलकाता में है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर में है। केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। Centre for DNA fingerprinting and diagnostic Hyderabad में है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में है। जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान चंडीगढ़ में है और भाभा एटॉम भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्रॉम्बे में है। Bhabha atomic research centre centre Trombay में है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है। इंडियन सिक्योरिटी प्रेस पुणे में है। राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी में है। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में है। भारतीय चीनी तकनीक संस्थान कानपुर में है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जलगोडा में है। भारतीय भूचुंबकीय संस्थान मुंबई में है। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान पणजी में है। भारतीय खगोल संस्थान बेंगलुरु में है। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान हैदराबाद में है। केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कोयम्बटूर में है। कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद में है। कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद में है। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में है। रमन अनुसंधान संस्थान बेंगलुरु में है। केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कोलकाता में है। केंद्रीय ट्रैक्टर संस्थान नई दिल्ली में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। औद्योगिकी विष अनु विज्ञान अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद में है। दृष्टि विकलांग हेतु अनुसंधान संस्थान देहरादून में है दोस्तों। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजमुंदरी में है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला गुलमर्ग में है। भारतीय मौसम वेधशाला पुणे में है। राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र गुरुगांव में है, गुड़गांव में है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर में है। भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर में है। प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गांधीनगर में है। केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कासरगोड में है। केंद्रीय नमक समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान भावनगर में है। केंद्रीय कुष्ठ अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। भारतीय राष्ट्रीय समुद्र सूचना सेवा केंद्र हैदराबाद में है। Birbal Sahni institute of palaeo botany Lucknow में है।
इंडियन लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट रांची में है और प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गांधीनगर गुजरात में है। प्रमुख राग एवं उनका गायन काल चलिए देखते हैं। राग भैरव दोस्तों प्रातः काल गाया जाता है। राग भैरवी प्रातः काल गाया जाता है। राग रामकली प्रातः काल गाया जाता है। राग हिंडोला प्रातः काल बसंत ऋतु में गाया जाता है। राग मुल्तानी मध्याह्न काल में गाया जाता है। राग सारंग दोपहर में गाया जाता है। राग श्री सूर्यास्त के समय शरद ऋतु में गाई जाती है। राग यमन रात्रि के प्रथम प्रहर में गाई जाती है। राग भूपाली रात्रि के प्रथम पहर में गाई जाती है। राग बिलावल रात्रि के प्रथम पहर में, राग बिहाग रात्रि के द्वितीय पहर में गाई जाती है। राग देश रात्रि के द्वितीय पहर में गाई जाती है। राग मालाकोश मध्य रात्रि में शीतकाल में गाई जाती है। राग वागश्री मध्य रात्रि में गाई जाती है। राग दीपक रात्रि में, राग काफ रात्रि होली के समय गाई जाती है। राग ललित रात्रि के अंतिम प्रहर में गाई जाती है। महापुरुषों की चलिए जयंतियाँ देखते हैं। सत्येंद्र नाथ बोस की जयंती दोस्तों एक जनवरी को होती है। स्वामी विवेकानंद की जयंती दोस्तों 12 जनवरी को, सुभाष चंद्र बोस की जयंती 23 जनवरी को, लाला लाजपत राय की जयंती 28 फरवरी को, डॉक्टर जाकिर हुसैन की जयंती 8 फरवरी को, सरोजनी नायडू की जयंती 13 फरवरी को, रामकृष्ण परमहंस की जयंती 20 फरवरी को, गुरु रविदास की जयंती 15 फरवरी को, स्वामी दयानंद सरस्वती की जयंती 24 फरवरी को, सीवी रमन की जयंती 28 फरवरी को, मोरारजी देसाई की जयंती 29 फरवरी को, मानवेंद्र नाथ राय की जयंती 21 मार्च को, राम मनोहर लोहिया की जयंती दोस्तों 23 मार्च को, जगजीवन राम की जयंती 5 अप्रैल को, राहुल सांकृत्यायन राहुल सांकृत्यायन की जयंती दोस्तों 9 अप्रैल को, doctor B R Ambedkar Bhimrao Ambedkar की जयंती 14 अप्रैल को, सर सैयद अहमद खां की जयंती 17 अप्रैल को मनाई जाती है। सत्य सत्यजीत राय की जयंती 2 मई को मनाई जाती है। मोतीलाल नेहरू की जयंती 6 मई को मनाई जाती है। रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती 7 मई को, गोपाल कृष्ण गोखले की जयंती 8 मई को, छत्रपति शिवाजी की जयंती 12 मई को, फखरुद्दीन अली अहमद की जयंती 13 मई को, नीलम संजीव रेड्डी की जयंती 19 मई को मनाई जाती है। विनायक दामोदर पंत सावरकर की जयंती 28 मई को मनाई जाती है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती 6 जून को, के एम पात्रीकर की जयंती 21 जून को, डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की जयंती 1 जुलाई को डॉक्टर्स दिवस के दिन, कामराज नाडार की जयंती 15 जुलाई को, बाल गंगाधर तिलक की जयंती 23 जुलाई को, मुंशी प्रेमचंद की जयंती 31 जुलाई को, अरविंद घोष की जयंती 15 अगस्त को, वीवी गिरी की जयंती 19 अगस्त को, राजीव गांधी की जयंती 20 अगस्त को मनाई जाती है। ध्यानचंद ध्यानचंद की जयंती 29 अगस्त को मनाई जाती है राष्ट्रीय खेल दिवस के दिन। दादा भाई नौरोजी की जयंती दोस्तों 4 सितंबर को मनाई जाती है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती 5 सितंबर को मनाई जाती है शिक्षक दिवस के रूप में। गोविंद वल्लभ पंत की जयंती दोस्तों 10 सितंबर को मनाई जाती है। विनोबा भावे की जयंती 11 सितंबर को, दीनदयाल उपाध्याय की जयंती 25 सितंबर को, विट्ठल भाई पटेल की जयंती 27 सितंबर को, महात्मा गांधी की जयंती 2 अक्टूबर को, लाल बहादुर शास्त्री की जयंती 2 अक्टूबर को मनाई जाती है। मेघनाथ शाह की जयंती 6 अक्टूबर को मनाई जाती है।
जयप्रकाश नारायण की जयंती 11 अक्टूबर को मनाई जाती है। लाला हरदयाल की जयंती 14 अक्टूबर को, स्वामी दयानंद सरस्वती की जयंती 30 अक्टूबर को, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती 31 अक्टूबर को, चितरंजन दास की जयंती 5 नवंबर को, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती 11 नवंबर को मनाई जाती है। जवाहरलाल नेहरू की जयंती 14 नवंबर को मनाई जाती है। इंदिरा गांधी की जयंती 19 नवंबर को, राजेंद्र प्रसाद की जयंती 3 दिसंबर को, सी गोपालचारी गोपालाचारी की जयंती 10 दिसंबर को, सुब्रमण्यम भारती की जयंती 11 दिसंबर को मनाते हैं। श्रीनिवास रामानुजन की जयंती 22 दिसंबर को, चरण सिंह की जयंती तेईस दिसंबर को, मदन मोहन मालवीय की जयंती 25 दिसंबर को, गौतम बुद्ध की जयंती वैशाखी पूर्णिमा के दिन मनाते हैं। वर्धमान महावीर की जयंती चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को मनाते हैं। भगवान राम की जयंती मनाते हैं चैत्र शुक्ल नवमी के दिन। भगवान श्री कृष्ण की जयंती मनाते हैं, जन्मदिन मनाते हैं भाद्रपद कृष्ण कृष्णाष्टमी के दिन। मोहम्मद साहब की जयंती मनाते हैं रबी उल अव्वल की बारहवीं तारीख को। गुरु नानक की कार्तिक पूर्णिमा के दिन, गुरु गोविंद सिंह की पौष शुक्ल एकादशी को मनाते हैं। कालिदास की जयंती कार्तिक शुक्ल एकादशी को मनाते हैं। कबीरदास की ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन, सूरदास की जयंती वैशाख शुक्ल पंचमी के दिन और तुलसीदास की जयंती श्रावण शुक्ल सप्तमी के दिन मनाते हैं। भारत के राष्ट्रपति की सूची चलिए देखते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ से ये राष्ट्रपति रहे हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन 13 मई उन्नीस सौ बासठ से 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ तक स्वतंत्र स्वतंत्र राष्ट्रपति रहे हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन 13 मई उन्नीस सौ बासठ से 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ तक। डॉक्टर जाकिर हुसैन 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ से 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक स्वतंत्र राष्ट्रपति रहे हैं। वीवी गिरी वीवी गिरी चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर तक ये स्वतंत्र प्रधान स्वतंत्र राष्ट्रपति रहे हैं। फर्रुखुद्दीन अहमद चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर से ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ से राष्ट्रपति रहे हैं। नीलम संजीवा रेड्डी पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बयासी तक ये भारतीय जनता पार्टी के से भारतीय जनता पार्टी से राष्ट्रपति रहे हैं। गियोनी जैल सिंह 25 जुलाई उन्नीस सौ बयासी से 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से राष्ट्रपति रहे हैं। रामास्वामी वेंकट रमन 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे तक ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से राष्ट्रपति रहे हैं। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे से 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे से सत्तानवे तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से राष्ट्रपति रहे हैं डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। के आर नारायण 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे से 25 जुलाई 2002 तक स्वतंत्र राष्ट्रपति रहे हैं। डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम उन्नीस सौ पच्चीस जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक स्वतंत्र राष्ट्रपति रहे। श्रीमती प्रतिभा पाटिल 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012 तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से राष्ट्रपति रही हैं। प्रणब मुखर्जी प्रणब मुखर्जी दोस्तों 25 जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2017 तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के से राष्ट्रपति रहे हैं। रामनाथ कोविंद 25 जुलाई 2017 से अब तक भारतीय जनता पार्टी से राष्ट्रपति हैं। भारत की महारत्न एवं नवरत्न कंपनियां चलिए देखते हैं।
नवरत्न नवरत्न कंपनियां दोस्तों, इन कंपनियों को सरकार सरकार की पूर्व अनुमति के बिना एक हज़ार करोड़ रुपए निवेश की स्वायत्तता दी गई है। महारत्न कंपनी को पाँच हज़ार करोड़ रुपए तक के निवेश के लिए सरकार की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं है। और चलिए भारत की महारत्न कंपनियां देखते हैं। तो तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम है, ONGC है महा महारत्न कंपनी, और भारतीय तेल निगम लिमिटेड IOC है दोस्तों महारत्न कंपनी। राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड NTPC है महारत्न कंपनी। भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड सेल है महारत्न company. Coal India limited CIL है महारत्न कंपनी। भारतीय हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड भेल है महारत्न company. Gas authority of India limited GAIL है दोस्तों महारत्न कंपनी। भारत की नवरत्न कंपनियां चलिए देखते हैं दोस्तों। भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड BEL बेल है दोस्तों नवरत्न कंपनी। भारतीय पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड BPCL एक नवरत्न कंपनी है। Hindustan petroleum corporation limited HPCL एक नवरत्न कंपनी है। Mahanagar telephone Nigam limited M T MTNL एक नवरत्न कंपनी है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL नवरत्न कंपनी है। Power finance corporation of India limited PFC एक नवरत्न कंपनी है। National mineral development corporation limited NMDC एक नवरत्न कंपनी है। Rural electrification corporation limited REC दोस्तों नवरत्न कंपनी है। Power grid corporation of India limited PGICIL दोस्तों एक नवरत्न कंपनी है। National aluminium company limited NALCO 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 दोस्तों एक नवरत्न कंपनी है। Shipping corporation of India limited SCI एक नवरत्न कंपनी है। ऑयल इंडिया लिमिटेड ऑयल दोस्तों एक नवरत्न कंपनी है। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड RINL एक नवरत्न कंपनी है। Neyveli lignite lignite corporation limited NLC दोस्तों एक नवरत्न कंपनी है। Engineers Indian limited India limited एक EIL दोस्तों एक नवरत्न कंपनी है। National buildings construction corporation limited NBCCL एक नवरत्न कंपनी है। Container corporation of India limited CCIL दोस्तों एक नवरत्न कंपनी है। चलिए दोस्तों उत्पादन से संबंधित विविध क्रांतियां देखते हैं। काली क्रांति पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति नीली क्रांति संबंधित है मछली उत्पादन से। भूरी क्रांति संबंधित है कोको उत्पादन से। स्वर्ण फाइबर क्रांति जूट उत्पादन से संबंधित है। गोल्डन क्रांति समस्त बागवानी और हानि उत्पादन से संबंधित है। ग्रे क्रांति दोस्तों संबंधित है उर्वरक उत्पादन से। गुलाबी क्रांति प्याज औषधि झींगा उत्पादन से संबंधित है। लाल क्रांति मांस और टमाटर उत्पादन से संबंधित है। चांदी फाइबर क्रांति कपास उत्पादन अंडा उत्पादन से संबंधित है। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से संबंधित है। सदाबहार क्रांति दोस्तों संबंधित है कृषि के समस्त विकास से। तो दोस्तों यहीं पर समाप्त होते हैं भारत के सामान्य ज्ञान के सारे महत्वपूर्ण तथ्य। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी ने पूरी देखी होगी और वीडियो आप सभी को पसंद भी आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए हो, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आप सभी से मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।